नमस्कार दोस्तों, मैं मनोज शुक्ला आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। आज हम जिस पर बात करने वाले हैं वो है हमारा मंथली करंट अफेयर है। पूरे मंथ का निचोड़ निकाला है दोस्तों, और फरवरी मंथ में जितनी इंपॉर्टेंट चीजें हैं इससे एक ऊपर आपको नहीं पढ़नी है। इसमें सारी चीजें मैंने अच्छे से इसमें लगाई और जो मुझे लगा कि इसको इंपॉर्टेंट नहीं उसको मैंने हटाया भी है, है ना, जो यूजलेस चीजें थी। तो सिर्फ इंपॉर्टेंट चीजें आपसे मैं बात करूंगा इस पर फरवरी मंथ की, वो भी 2021 का। तो आप सभी रेडी हो? बढ़िया, सीट बेल्ट बांध लो ताकि इधर उधर नहीं गिरो, सामने देखते रहो। चलो लो बंदो, स्टार्ट करते हैं। और फरवरी मंथ में सबसे पहले अपन बात करेंगे साइंस एंड टेक्नोलॉजी पे जो चीजें इंपॉर्टेंट हुई हैं उन पर, ठीक है, और इनसे जुड़े हुए बंदे भी बात करेंगे। तो आपके सामने स्क्रीन पर अभी सबसे पहले दो महिलाओं की पिक्चर आ रही होगी। ये दोनों महिलाएं बहुत इंपॉर्टेंट है और दोनों का ही जुड़ाव जो है वो नासा से है। और नासा आपको मालूम है, है ना, ये एक जांच एजेंसी, जांच एजेंसी बोल रहा हूं, जो स्पेस एजेंसी है, ये कहां पर है भैया? ये अमेरिका की स्पेस एजेंसी। तो ये दोनों उसी से जुड़ी हुई है। पहली बंदी जो आपको ऊपर दिख रही है, इनका नाम है स्वाति मोहन, ठीक है। स्वाति मोहन ने क्या किया है, इन्होंने जो नासा का मिशन था मार्स पे भेजने वाला, उस रोवर का नाम क्या था? परसीवरेंस। देखिए कुछ रोवर्स के नाम तो आप ऐसे ही याद रखिए, जैसे कि जो उन्होंने आ, जैसे यूएई जो है एक कंट्री जो है, अरब की एक कंट्री है, तो यूएई ने जब भेजा है मार्स पे तो उसका नाम क्या रखा है? Hope probe, hope probe. इस तरह से जब अमेरिका ने भेजा तो उसका नाम क्या रखा था? उस रोवर का नाम था परसीवरेंस, ठीक है। तो इस अब जब भी कोई मिशन होता है तो उसको कोई ना कोई तो हेड करता है। तो इस परसीवरेंस मिशन को किसने हेड किया था? उसको हेड किया था स्वाति मोहन ने। ये बात क्लियर हो गई आपको। ये भारतीय अमेरिकी वैज्ञानिक हैं, तो इसका मतलब ये होता है कि पैदा हुई होंगी भारत में, ठीक है, या हो सकता है भारत मूल की हो या रही या पली बड़ी या जो भी है, सारी चीजें उन्होंने करी अमेरिका में, क्लियर हो गई। लेकिन हमारे लिए तो एनआरआई हो गई सौ बात की एक बार, वो जो भी हो उसे फर्क नहीं पड़ता, भारत मूल की है इसलिए आपको पता होना चाहिए। स्वाति मोहन ने परसीवरेंस जो कि नासा का मंगल मिशन था उसको हेड किया था। दूसरा आप देखेंगे एक और यहां पर लिखा हुआ है, इनका नाम है भैया जॉनसन, कैथरीन जॉनसन, और ये गणितज्ञ हैं और ये भी नासा की गणितज्ञ हैं। ये वो गणितज्ञ हैं जिन्होंने इनका एक मिशन था, यहां पर आप देख रहे होंगे मरकरी एटलस 6 मिशन है ना, मरकरी एटलस 6 मिशन, इसको हेड किया था, ठीक है। तो अब इनके नाम पे हुआ क्या है, देखिए आपको मालूम है कि जो हमारे आईएसएस है, आईएसएस मतलब कि international space satellite space station, जो हमारे जितने भी स्टेशन होंगे ना, स्टेशन पे एस्ट्रोनॉट्स जाते हैं, तो वो जो एस्ट्रोनॉट्स वहां पर गए हुए हैं तो भैया उनको क्या करना है, उनको सप्लाई भी तो देनी पड़ेगी, उनके पास खाना वाना जो भी सामान चीजें हैं, उनके पास रहने कपड़े वपड़े जो भी वो पहनते हो वहां पर, तो उसको भाई वो तो खत्म हो जाएगा ना वहां पे एक समय के बाद, तो उसको वापस से भेजना पड़ेगा। तो यहां से वहां जो जाएगा उसे कहते हैं स्पेस सप्लाई शिप। एक ऐसा स्पेस है ना, स्पेस में वो शिप जो है वो सप्लाई करेगा सामान को उन एस्ट्रोनॉट्स को। तो इस शिप का नाम अब रख दिया गया है इसी नासा की महान गणितज्ञ के ऊपर, यानी कि अब उसका नाम क्या है भैया, ये देखो शिप का नाम रहेगा एस एस कैथरीन जॉनसन। तो बस आपको इतना याद रखना है। दो नाम याद रखिए, स्वाति मोहन भी नासा जुड़ी हुई है, मंगल मिशन उनका हेड किया था, और ये है हमारी एस एस कैथरीन, इनके नाम पे सप्लाई शिप है। क्लियर, बहुत बढ़िया। चलो भाई अगली चीज मैंने आपको बताई दी थी, मंगल मिशन पर सभी के सभी लगे हुए हैं। यूएई यानी कि ये पूरे अरब कंट्रीज में से सबसे पहली अरब कंट्री है जिसने मंगल पर अपना मिशन होप प्रोब जो है उसको छोड़ा था। क्लियर होगी बात। और ये इस तरह से करने वाला अब पूरी दुनिया का पांचवा देश बन चुका है। पहला कौन सा देश था भैया? देखो पहला तो यूनाइटेड स्टेट्स है अमेरिका, फिर सोवियत यूनियन यानी कि रशिया, और फिर यूरोप, और फिर इंडिया। तो ये चार थे अभी तक। अब इस लिस्ट में पांचवा कौन हो गया जिसने मंगल मिशन किया है अपना, तो वो है यूएई। क्लियर होगी बात है ना। इनका क्या है नाम, क्या है इसका? होप प्रोब, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए तो पांच कंट्रीज हो गई हैं और अभी हाल ही में होप प्रोब, ठीक है भाई। अगली चीज है देखिए माइक्रोसॉफ्ट, आप सभी जानते हो सत्या नडेला उसके सीईओ है, है ना, सीईओ है। अब इन्होंने क्या किया है, ये लोग क्या करते हैं दोस्तों, ये लोग बनाते हैं अपना भारत विकास केंद्र, है ना, जिसे हम आईडीसी कहते हैं, इंडियन डेवलपमेंट सेंटर। तो अभी तक माइक्रोसॉफ्ट के दो सेंटर थे, एक तो था बेंगलुरु में कर्नाटक में, और एक हैदराबाद तेलंगाना में, दो जगह थे। अभी इन्होंने अपना तीसरा जो है भारत विकास केंद्र आईडीसी जो है वो बनाया हुआ है, और ये कहां बनाया है? दिल्ली एनसीआर में, है ना, हमारी राजधानी में ही बना दिया। अब होता क्या है कि ये जो अभी एनसीआर में इन्होंने ये जो केंद्र बनाया है भारत विकास केंद्र माइक्रोसॉफ्ट वालों ने, तो ये उन्होंने बिल्कुल वैसी डिजाइन दी जैसे कि ताजमहल है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि या तो ये पूछ लेंगे कि बताइए अभी माइक्रोसॉफ्ट का हाल ही में कहां बनाया उन्होंने आईडीसी, क्योंकि भैया पूरे भारत में तीन ही है इसको मिला करके, तो आपसे पूछा जा सकता है। क्लियर होगी बात, बहुत बढ़िया। तो माइक्रोसॉफ्ट ने अभी कहां पर बनाया है? एनसीआर में। क्लियर होगी बात, बहुत बढ़िया, ठीक है। <clears throat> Uttar Pradesh के नोएडा में ये बनाया हुआ है और ये ताजमहल से प्रेरित इंजीनियरिंग है, बस इतना ध्यान रखिएगा। बोलिए बहुत बढ़िया, मतलब वास्तुकला जो है वो ताजमहल से है और इसके सीईओ है सत्या नडेला। भाई क्योंकि हमारा इसरो लगातार कुछ ना कुछ काम करता है, तो इस बार उसने फिर से एक काम कर दिया है, आपने देख ही लिया है, ठीक है। देखो अभी हमारा जो गूगल मैप है, गूगल मैप आपने देखा ही होगा, वो जिसमें आप रास्ते देखते हैं, ठीक है, वो ऐसे जाता हुआ तरह पूरी तरीके से। देखो जीपीएस की बात नहीं कर रहा हूं मैं, जीपीएस अलग चीज होती है, है ना, कि आप सोचो जीपीएस, हमने नाविक बनाया हुआ है, आप सभी को पता भी होगा, हम सभी ने नाविक भी बनाया हुआ है, नाविक, है ना। जैसे देखो ये आपने ये देखा होगा नाविक, ठीक है, ये नाविक क्या है, ये जीपीएस की तरह काम करता है, ठीक है, ये जीपीएस की तरह काम करता है। जैसे कि सबका जीपीएस अलग अलग है, ये जीपीएस जिसे हम कहते हैं ये यूएसए का है, ठीक है। ऐसे ही आता है एक ग्लोनास, एक ग्लोनास आता है, ये रशिया का है, ठीक है। ऐसे ही गैलीलियो आता है, गैलीलियो ये यूरोप का है, समझ पा रहे हैं। ऐसे ही बाइडू आता है, बाइडू ये चाइना का है। क्लियर हो रही बात। तो सबने अपने अपने जीपीएस बनाए हुए हैं और जीपीएस जो आप नाम देखते हो ये खुद भी यूएसए का है, ठीक है। इन्हें क्या कहते हैं, इन्हें कहते हैं जीएनएस, जीएनएसएस यानी ग्लोबल नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम। ये सब के सब जीएनएसएस है, यानी कि यूएसए का जीएनएसएस क्या है, जीपीएस, और रशिया का जीएनएसएस क्या है, ग्लोनस, यानी कि Global navigation satellite system. Clear हो रही बात, है ना। तो ये जीएनएसएस है। तो भारत का भी तो कुछ होना चाहिए, तो भारत ने नाविक को लॉन्च किया हुआ है, समझ गए। ये सिर्फ भारत है ना, ये बात यह है कि ये जो है ये आरएनएसएस की श्रेणी में आता है, यानी कि रीजनल नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम। समझ में आ रही बात आपके? ये ग्लोबल नहीं है, रीजनल क्यों है? क्योंकि ये सिर्फ भारत को ही जो है ये सैटेलाइट जो लॉन्च किया गया है, ये जो जीपीएस है हमारा भारत का खुद का, ये सिर्फ भारत के नक्शे को अच्छे से या भारत पे नजर रखने के लिए बनाया गया है। आपने देखा होगा टोटल नौ सैटेलाइट लॉन्च की गई थी नाविक में, जिसमें सिर्फ सात सैटेलाइट ही गई थी, दो तो फेल हो गई थी वहां पर ही, क्लियर है। एक उड़ी ही नहीं, एक फेल होने के बाद उड़ गई, मतलब हवा में ही खत्म हो गई। तो इस तरह से तो आई इसे क्या कहते हैं, आरएनएसएस। तो क्योंकि ये सिर्फ इंडिया पे नजर रख रहा है, इंडिया के रीजन पे, इसीलिए इसे पूरा कहते हैं आईआरएनएसएस। जो नाविक है उसे आईआरएनएसएस कहते हैं। समझ में आ गई बात मेरी? यानी कि जीपीएस हो, ग्लोनास हो, बाइडू हो, ये गैलीलियो हो, ये सब के सब क्या होता है, ये सब के सब जीएनएसएस है, यानी ग्लोबल नेविगेशन। भाई कहां जाना है आप पूरे नक्शा देख लो अच्छे से, ऐसा वाला मामला है पूरे ग्लोबल का। लेकिन इंडिया पे नजर रख रहा है और ये हमने नाविक बनाया हुआ है, तो इसे क्या कहते हैं, आरएनएसएस, क्योंकि इंडिया के रीजन पर नजर रख रहा है इसलिए सिर्फ आईआरएनएसएस। क्लियर हो गई इतनी बात? तो ये नेविगेशन था, ये नेविगेशन सैटेलाइट है। अब मैं बात कर रहा हूं आपसे गूगल मैप की, है ना, ये गूगल मैप की बात कर रहा हूं। तो गूगल मैप कैसे काम करता है दोस्तों? गूगल मैप आपने देखा ना, कहीं से यहां से यहां लोकेशन डालो, छोटा से छोटा बिल्कुल, और वो आपको बिल्कुल रास्ता दिखाने लगता है। तो वो वाली बात कर रहा हूं। तो अभी अभी इसरो ने क्या किया, गूगल मैप की जगह पर बना लिया है भुवन। ऐसे ही व्हाट्सएप की जगह पर संदेश भी बना लिया हमने। कुल मिलाकर के हम पूरी तरीके से आत्मनिर्भर होने की कोशिश कर रहे हैं, चाहे वो यहां का हो। देखिए कुछ चीजें तो आप बिल्कुल ध्यान रखिए दोस्तों, जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं। पहली चीज आपको ध्यान रखनी है कि हमें किसी भी हालत में आत्मनिर्भर बनना है, है ना। आत्मनिर्भर का मतलब ये होता है कि हम जो है इंपोर्ट, है ना, इंपोर्ट यानी कि आयात, यानी कि आयात अब नहीं करना चाहते हैं, बिल्कुल कम करना चाहते हैं, क्योंकि अभी हमारी जो, हमारी जो स्थिति है भारत की वो आयातित है, मतलब आयात पर निर्भर है। आपने देखा ही होगा कोरोना काल में, कोरोना काल में हमने जितनी भी मेडिसिन, है ना, जैसे कि आपको मालूम है ना, जो सबसे इंपॉर्टेंट कोरोना से लड़ने के लिए हमने जो दवाई का इस्तेमाल किया था कोरोना काल में, वो थी क्या, हाइड्रोक्लोरोक्विन। हाइड्रोक्लोरोक्विन थी, सभी ने देखा। हाइड्रोक्लोरोक्विन को हमने जितने भी इसमें इंग्रेडिएंट है, बहुत सारे केमिकल से बना होगा, तो इसके छोटे छोटे केमिकल जितने भी सारी चीजें बनती हैं वो सब बनती चाइना से। तो हम चाइना जिसने कोरोना के लिए पूरे देश को परेशान करके रख दिया, पूरी दुनिया को, उसी पर हम निर्भर भी थे। और इसी वजह से आप देखो सबसे खतरनाक बात, चाइना से हमारी लद्दाख में भी इतनी लड़ाई हुई, चाइना पे हम निर्भर थे, कोरोना भी उनके यहाँ से, मतलब सब कुछ सताए होने के बाद भी इंडिया का दो हजार बीस का, ये देखो जब कोरोना टाइम से हम लड़ रहे थे, इंडिया का दो हज़ार बीस का सबसे बड़ा व्यापार का पार्टनर निकल गया चाइना। इतनी लड़ाई झगड़ा लद्दाख में सब होने के बाद भी चाइना ही भारत का सबसे व्यापारिक, सबसे बड़ा व्यापारिक देश निकल गया है। यूएसए इसके बाद आता है, यूएसए सेकंड नंबर पर आता है, और फिर आता है यूएई, आप समझ पा रहे हैं मैं क्या कहना चाह रहा हूं? कुल मिलाकर के हम आत्मनिर्भर नहीं थे, हम दूसरों पर निर्भर थे। इसीलिए मोदी ने कहा कि आत्मनिर्भर बनेंगे। अब आत्मनिर्भर का मतलब क्या होता है दोस्तों कि हम जितनी भी मैन्युफैक्चरिंग है, जितनी भी मैन्युफैक्चरिंग है इन दवाइयों की, है ना, सिर्फ हम इसी के लिए चाइना पर निर्भर नहीं करते दोस्तों। करीब करीब सात बिलियन डॉलर का 2020 में व्यापार हुआ है चाइना से, और ये सबसे बड़ा है, भारत का सबसे बड़ा व्यापार जो हमने किया वो चाइना के साथ किया है, इतनी सारी चीजें होने के बाद भी। क्लियर हो रही है बात? तो और उसके बाद यूएसए सेकंड नंबर पे आता है। आप देख रहे हो, वो भी इस तरह के सिचुएशन में भी हम चाइना पर निर्भर थे, सिर्फ हम दवाइयों के लिए निर्भर नहीं थे। हाइड्रोक्लोरोक्विन जो कि मलेरिया के लिए यूज होती है, मलेरिया के लिए यूज होती है, उसका इस्तेमाल किया गया था कोरोना से लड़ने के लिए भी, तो इस दवा के लिए भी हम चाइना पर निर्भर थे। सिर्फ इतना ही नहीं, हम मोबाइल वगैरह देख लो, मोबाइल देख लो आप, और जितनी भी टेलीकॉम चीजें हैं या जो भी चीजें बन रही हैं, उन सब पे भी आप किस पर निर्भर करते हो? इन सब पर भी हम कहीं ना कहीं चाइना पर निर्भर करते हैं। इन सबको मिलाकर के सात बिलियन डॉलर का जो व्यापार होता है उनके साथ। तो अब इनने कहा कि मोदी जी ने कहा कि नहीं भैया, अब हमें आत्मनिर्भर बनना है। तो इसका मतलब क्या है कि चाहे हमारा मोबाइल हो, टेलीकॉम हो, चाहे लैपटॉप हो, छोटी छोटी डिवाइसेस हो, है ना, पीसी हो, कंप्यूटर हो, चाहे वो दवाइयां हो, चाहे वो टेलीकॉम की सर्विसेज हो, टेलीकॉम मतलब जैसे कि मोबाइल, इंटरनेट, इन सब चीजों की समस्या, ये जो भी चीजें हैं, इन सब का मैन्युफैक्चरिंग हमारे देश में होना चाहिए, इन सब की मैन्युफैक्चरिंग हमारे देश में होना चाहिए, समझ गए। इसीलिए तो उनने कहा कि भैया अगर आपको आत्मनिर्भर बनना है तो इंडिया में ही बनाना पड़ेगा। तो इसीलिए क्या कहते हैं उसे, मेक इन इंडिया, इसे कहते हैं मेक इन इंडिया कि भैया यहां बनाइए। तो आत्मनिर्भर के लिए हमें क्या अपना जो है अभियान सफल करना पड़ेगा, मेक इन इंडिया सफल करना पड़ेगा। मेक इन इंडिया में सारी मैन्युफैक्चरिंग यही होगी। और इसी को ध्यान में रखते हुए अब आया है पीएलआई, है ना, ये क्या है, production linked incentives. Production linked incentives, production linked incentives में ये साफ साफ कहा गया है कि आप कोई भी हो, है ना, आप जितने भी बाहर के बिजनेसमैन हैं जो बाहर मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, या फिर हमारे खुद के अंदर के जो इंडिया के हैं, है ना, चाहे ग्लोबली हो कोई भी बिजनेसमैन या हमारे इंडिया के जितने भी हैं, उन सबसे कहा गया कि आप यहीं पर प्रोडक्शन करो, आपके प्रोडक्शन में हम आपका छह परसेंट से लेकर के सात परसेंट तक की आपको इंसेंटिव देंगे। इसीलिए कहा है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव, समझ गया ना, इंसेंटिव को लिंक कर दिया गया है प्रोडक्शन से। तो इससे क्या होगा कि हमारे यहां एक तो पहली बात तो जॉब उत्पन्न हो जाएगी, जो हमारे लड़कों को जॉब नहीं मिली हुई है उनको जॉब मिलना शुरू हो जाएगी, और दूसरी बात हम आत्मनिर्भर बनना शुरू हो जाएंगे। मेरी बात समझ में आ रही है आपके, है ना। तो ये देखिए, आत्मनिर्भर बनाने के लिए मेक इन इंडिया चाहिए था, मेक इन इंडिया को पॉसिबल बनाने के लिए प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव शुरू किया, और इसी में कहा गया कि सारी अब मोबाइल, लैपटॉप, टेलीकॉम, इनकी सबकी लाइन यहां पे शुरू हो रही है, है ना। ये यहां पर दवाइयां, फार्मास्यूटिकल कहते हैं इसे, दवाइयां भी अब हमारे यहां ही बनेंगी, ऐसा हमने कहा है। और टेलीकॉम यानी इंटरनेट से जुड़ी हुई चीजें भी, सामान भी सब हमारे यहां बनेगा। आप समझ पा रहे हैं मेरी बात। इसीलिए आपने देखा होगा अमेजन ने, अमेजन ने साफ साफ पीएलआई के अंदर ही, है ना, अमेजन ने कह दिया है, उसने अपनी पहली मैन्युफैक्चरिंग लाइन, है ना, उसको भी शुरू कर दिया दोस्तों, मैन्युफैक्चरिंग लाइन। ये सब अभी Current Affairs में वापस आएगा, लेकिन आपको पहले से ओवरव्यू रहेगा तो आपको दिक्कत नहीं आएगी, समझ गए। तो याद रखिएगा पीएलआई इसमें जुड़ गया है। अभी अमेजन ने भी अपनी पहली प्रोडक्शन लाइन शुरू कर दी है, ठीक है। वो जो रिमोट उनका जो आता है रिमोट बड़ा सा अमेजन में, जिसके लिए प्राइम मेंबर बनना पड़ता है आपको अमेजन प्राइम वीडियो देखने के लिए, तो उसके तहत कि भैया उस वो एक तरह से वाईफाई डोंगल की तरह, उसको लगा दो आप टीवी में और जो वीडियो जाना है देखना है वो देख लो आप। तो वो जो चीज वो डोंगल बनाते थे अब वो भारत में बनेगी। तो ये उन्होंने पीएलआई के अंदर के तहत हो गया, समझ गए आप। यानी कि हमें आयातित नहीं बनना है, हम आयात पर निर्भर नहीं होना चाहते, आत्मनिर्भर होना चाहते हैं। क्लियर हो गया बात? इतनी सारी सिचुएशंस में आप देख पा रहे होंगे इस चीज को। और चाइना दोस्तों सिर्फ भारत का ही सबसे बड़ा व्यापारिक देश उभर करके नहीं आया, इसने सबसे ज्यादा व्यापार यूरोप से भी किया हुआ है, यूरोप से भी सबसे ज्यादा व्यापार चाइना का ही हुआ हुआ है। क्लियर हो रही है बात आपको? इसीलिए हम आगे बढ़ रहे हैं इन चीजों में। तो आत्मनिर्भर, मेक इन इंडिया, और मेक इन इंडिया के तहत पीएलआई, प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव, आप देख गए होंगे, इससे जॉब भी क्रिएट हो जाएंगे, लड़कों को जॉब, भाई बनी बात, अगर यहां मैन्युफैक्चरिंग होगी तो लड़के चाहिए होंगे, लड़के चाहिए होंगे, तो बस जॉब मिल गई, और फिर छह से सात परसेंट आपने वो भी दे दिया, सारा काम हो गया। क्लियर होगी बात? इसीलिए प्रोडक्शन लिंक्ड चल रहा है। क्लियर है? बहुत बढ़िया। तो हम हर तरफ से कोशिश कर रहे हैं, हम ये नहीं चाहते कि अब देखो ये तो हो गया भैया प्रोडक्शन यहां पर, लेकिन ऑनलाइन भी तो कुछ होना चाहिए। इसीलिए हमने क्या किया है कि व्हाट्सएप को रिप्लेस करने की कोशिश करी है, है ना। एक ऐप बना दिया है संदेश नाम का, ये आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, आप उसे डाउनलोड भी कर सकते हो। सब वैसे ही जैसे व्हाट्सएप का होता है, पूरे इमोजी इमोजी। इसकी खास बात यह है कि आप अपने चैट को, आप अपने चैट को, जो भी आपकी चैट हिस्ट्री है उसको स्टोर कर सकते हो सीधे कहां, अपने ईमेल पे, सीधे ईमेल पे आप उसे स्टोर कर सकते हैं। मतलब मान लो कि आप मोबाइल के पास, आपके पास डेटा नहीं है इतना, है ना, या स्टोरेज इतना नहीं है, तो आप उसे सीधे अपनी जो भी चैट है उसे ईमेल पे स्टोर कर सकते हैं। हालांकि अभी सबके लिए ओपन नहीं किया गया, सिर्फ कुछ गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए ओपन किया गया है, क्योंकि अभी ये चल रहा है, है ना, इस पर अभी वर्क चल रहा है बहुत सारा। तो याद रखिए, व्हाट्सअप को रिप्लेस किया संदेश से, गूगल मैप को रिप्लेस कर दिया भुवन से। क्लियर हो रही बात? तो ये सारी चीजें यहां पर अभी चल रही है। होप सो आपको समझ में आया होगा, ठीक है। तो दोस्तों मैंने बहुत सारी बातें आपसे कही हैं, है ना, बहुत सारी चीजें आपकी कवर करने की कोशिश करी है यहाँ पर। चलिए चलिए आगे चलते हैं। तो ये जो भी है, ये भुवन नाम का ऐप इसरो ने अनाउंस किया है कि वो ये बना रहा है, और किसकी मदद से बना रहा है, मैप माई इंडिया, ठीक है। तो कोशिश करो दोस्तों गूगल मैप की जगह भुवन को देख लो। अभी मैं सोचना कि ये लगान का भुवन है आपके, है ना, ये ये ऐसे वाला वैसा नहीं होगा भाइयों। चलो बहुत बढ़िया भाई। अगला है, देखिएगा ध्यान से, छावनी। छावनी नाम की ई ऐप, ये जो ऐप बनाया गया, ये दिख रहा है छावनी लिखा हुआ है। ये छावनी ऐप किसके लिए बना, बस ध्यान सुन लो। हमारे जितने भी आर्मी के कंटोनमेंट हैं, तो वहां के लोगों को कोई समस्या ना हो, वो अपनी शिकायतें, जैसे मान लीजिए कहीं नाली लीक हो रही है, कहीं लाइट नहीं है, ये नहीं है, या रोड नहीं है, जो आर्मी कंटोनमेंट होता है ना हर जगह पर, ऐसे करीब करीब कितने बासठ कंटोनमेंट है, है ना। तो बासठ कंटोनमेंट में रहने वाले लोगों के लिए वो जो आर्मी की, आर्मी का परिवार है, या जो भी कहना चाहिए, है ना, ये उनके बीवी बच्चे जो भी हैं, माता पिता जो भी हैं, जो उस लोकेलिटी में रहते हैं, है ना, तो उनको सुविधा देने के लिए ई छावनी बनी है। बस आपको इतना ध्यान रखना है। तो फैसिलिटेड क्यों, ताकि उनकी लिविंग आसान हो। भाई इतनी सेवा कर रहे हैं वो, उनकी लिविंग आसान हो चाहिए। वैसे ही आसान है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आसान इतनी नहीं होती क्योंकि उनके लोग आपको मालूम है दिन भर बाहर बॉर्डर पे है तो चिंता है, तो भाई कम से कम हम ये ना हो कि उनको रहने में भी समस्या है, तो कुछ चीजें तो हम दूर करें। और दूसरा है ईज ऑफ डूइंग, मतलब आसानी से रह सके, आसानी से जी सके, इस काम के लिए ई छावनी पोर्टल लॉन्च किया है। तो आपको याद रखना है कि ये आर्मी कंटोनमेंट के परिवार वालों के लिए है। भाई अगला है फिर से देखिए सतीश धवन सेंटर है ना, सतीश धवन ये जो है हमारा कहां चला गया, अभी अभी हमारे इसरो ने अपने P S L V C fifty one से जो लॉन्च किया उसने, उसमें से एक ब्राजील का सैटेलाइट है जिसका नाम है अमेजोनिया वन, ठीक है, ब्राजील के जंगलों में ही है, अमेज़न जंगल आपको मालूम है, और वहां पर बहुत तगड़ी आग भी लगी थी। तो ब्राजील के जंगलों में बहुत सारी आग लग जाने की वजह से मालूम नहीं चलता था। तो एक सैटेलाइट अमेजोनिया वन इसरो ने लॉन्च किया है, ठीक है, इस पीएसएलवी से, सी फिफ्टी वन से। तो ये क्या करेगा, ये सिर्फ ब्राजील के जंगलों पर नजर रखने के लिए बनाया गया है। तो आपको ये याद रखना है कि जो अभी इसरो ने P S L V seventy one में से, सी फिफ्टी वन में से लॉन्च किया है, तो उसमें से कौन सा वाला या अमेजोनिया किससे जुड़ा रखता है, किस देश से जुड़ा रखता है, तो आपको याद रखना है ब्राजील से जुड़ा रखता है, बस उसके जंगलों पर नजर रखेगा। इसके अलावा इन्होंने तीन पेलोड भी इसी P S L V C fifty one से लॉन्च किए हुए हैं। क्या क्या है उसमें, एक आनंद है, एक सतीश धवन नैनो सैटेलाइट है और एक यूनिटी सैटेलाइट है, ठीक है। आनंद को बनाया पिक्सल ने, सतीश धवन नैनो सैटेलाइट को बनाया है आपके स्पेस किड्स इंडिया ने, और यूनिटी सैटेलाइट है। तो तीन ये पेलोड्स भी जो है लॉन्च किए गए हैं, साथ में अमेजोनिया वन भी लॉन्च किया गया है सिर्फ P S L V C fifty one से। इसके साथ ही इसी में P S L V C fifty one में क्या क्या रखा गया है दोस्तों, भगवत गीता की एक कॉपी रखी गई है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का एक फोटोग्राफ रखा गया है उसमें, क्लियर हो रही बात, और पच्चीस हजार कॉमन इंडिविजुअल्स के उसमें नाम भी लिखे हुए हैं। तो ये सब भी साथ में भेजा गया है, प्रधानमंत्री को नहीं भेजा गया, प्रधानमंत्री की फोटो को भेजा गया, ठीक है। तो ये नहीं कि तुम टीवी खोल के बैठा झांकने कहां होंगे वो, समझ गए इस बात को, बहुत बढ़िया भैया। और ये देखो भाई आईआईटी मद्रास कुछ ना कुछ बनाते रहते, इस बार उन्होंने बना लिया है पीमो बाइक, ठीक है। ये बाइक की कीमत तीस हजार रुपए है, ठीक है। क्यों बता रहा हूं इतनी आपको, इसमें दिलचस्प बात क्या है, बैटरी से चलती है और सबसे बड़ी बात है इसके स्टेशन जगह जगह पर होंगे और इसके बैटरी जो है आप निकाल करके तुरंत चेंज कर सकते हो। मतलब ऐसा होगा कि जहां पर भी आप जाओगे तो जैसे मान लो ये बैटरी आपकी खत्म हो गई है अभी साइकिल की, तो ला भाई दूसरी बैटरी ला, मैं मेरी तो खत्म हो गई वाली, इसको दिया दूसरा, दूसरी लगा के वापस फिर से निकल ली, समझ गए, ऐसा काम है इसका। तीस हजार की बाइक है, बहुत ही फिजिबल है सिर्फ इसलिए। तो आपको याद रखना है कि अभी पीमो क्या है, पीमो पूछ लेगा, ऐसे पूछेंगे साइंस एंड टेक में आपसे कि पीमो अभी भी जो लॉन्च हुआ वो क्या है, तो आपको याद रखना है वो एक इंक्यूबेटेड स्टार्टअप है और ये ई बाइक है। मुद्दा ये क्वेश्चन ऑप्शन में यही मिलेगा, ई बाइक है क्या पीमो, हाउ, क्लियर होगी बात। और भुवन क्या है, भुवन एक गूगल मैप का आपके सब्सिडरी, उसका अल्टरनेट है वो। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, ये रहा देखो, ये रहा संदेश, दिख रहा होगा आपको, ये है वो व्हाट्सएप का रिप्लेसमेंट, क्लियर है, ये तो आपको पता ही हो गया अभी आपको, ठीक है, कोई दिक्कत ही नहीं है। और अच्छा अब एक और देखिए, बांग्लादेश के सुप्रीम कोर्ट नहीं होता, बांग्लादेश में सुप्रीम कोर्ट तो है नहीं, वो तो हाई कोर्ट है। तो उसका जो हाई कोर्ट है उसने अमार भाषा, वहां बोलते ना आमी, क्या बोलते उसको बंगाली भाषा में आमी तुम आपको भालो भाषी, वहां पे सबको आशी भाषी होता है, तो वहीं इस तरह से अमार भाषा, अमार भाषा, अमार भाषा मतलब क्या होता है भैया, हमारी भाषा। तो होता क्या है कि सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जितने भी निर्णय निकलते हैं, जो भी वो डिक्लेयर करते हैं या जो भी चीजें उन्होंने बनाई हैं, वो सब इंग्लिश में होती है, लेकिन हमारे बंगालियों को तो समझना पड़ेगा उनको, है ना। तो अमार भाषा कुछ और नहीं है, अमार भाषा एक रोबोट का नाम है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है। ये क्या करता है कि उन चीजों को लेता है किसमें, जैसे मान लीजिए कि इंग्लिश में जो भी स्टेटमेंट आया, आप इसको इंग्लिश में दे दो, ये उसको आपके लोकल लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देगा। मतलब आप बंगाली हो तो बंगाली में कन्वर्ट कर देगा, तमिल हो तो तमिल में कन्वर्ट कर देगा, समझ गए। तो इसमें कोई सॉफ्टवेयर तो इस्तेमाल हुआ होगा ये करने के लिए। तो जिस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किया गया, सॉफ्टवेयर का नाम ही है अनुवाद। अनुवाद, ट्रांसलेट, अनुवाद ही रखा गया, हिंदी में ही अनुवाद रखा गया, इस बात का ध्यान रखिए। तो लोकल लैंग्वेज में ये उसे कन्वर्ट कर देता। तो समझ गए होंगे कि इंग्लिश में आया और आपके बंगाली भाषा में कन्वर्ट हो गया, तो ये बोलना शुरू कर देगा, आमी तुमको भालोबाशी, I love you, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, ऐसा करके। समझ मेरी बात, बहुत बढ़िया। ये लो भाई, देखिए केरल, केरल की बात करते हैं दोस्तों। केरल ने अभी एक ऐप लॉन्च किया जिसका नाम है स्नेकपीडिया। देखो विकीपीडिया ये सब तो आपने बहुत सुना होगा, अभी ये स्नेकपीडिया क्या काम करेगा ये? देखिए केरल में बहुत सांप है, आपको मालूम है, बिल्कुल सांप ही सांप है वहां पे, क्यों नहीं होंगे सांप। वहां पे इतने तरह के सांप है कि जब काट लेता है तो सभी सांपों से बचने की अलग अलग प्रक्रिया होती है, तो लोगों को ये पता नहीं होती है, और वो एक ही प्रक्रिया जो उन्होंने किसी एक सांप के काटने की वजह से सीख ली थी, वही प्रक्रिया दूसरे सांप के काटने वाले पे भी अप्लाई कर देते, तो इससे भी मौत हो जाती है। इसीलिए मजबूरन अब केरल ने स्नेकपीडिया लॉन्च किया है। इससे क्या होगा, पहली बात तो सांपों के बारे में जानकारी मिलेगी, कौन सा सांप काट के गया है उसका क्या उपचार है ये भी इसमें मिल जाएगा। क्लियर होगी बात। बस स्नेकपीडिया इसलिए लॉन्च किया गया है, तो याद रखिएगा स्नेकपीडिया किसने लॉन्च किया है, ये केरल ने सांप के काटने के इलाज के मदद के लिए किया गया, तो इससे डॉक्टर को भी मदद मिलेगी और सबको भी, वहां लोकल लोगों को भी। चलिए भैया अगला है भाई, फिर से देखिए केरल में ही वही अभी स्नेकपीडिया उन्होंने लॉन्च किया, और केरल में ही बनने जा रहा है अपने भारत का सबसे पहला डिजिटल यूनिवर्सिटी। क्लियर हो रही बात, सबसे पहली डिजिटल यूनिवर्सिटी बनने जा रही है। ये डिजिटल यूनिवर्सिटी कहां बन रही है? मंगलपुरम में बन रही है। याद रखो भारत की सबसे पहली डिजिटल यूनिवर्सिटी कहां बन रही है? केरल में। बस क्वेश्चन में यही याद रखना है आपको, बाकी तो कुछ भी याद नहीं रखना है। अभी ये बनेगा, टाइम लेगा बनने में। और ये कुछ और नहीं है, ये हमने, ये जो आप देख रहे हो ना डिजिटल यूनिवर्सिटी, ये अपग्रेड है। किसका अपग्रेड है? ये दिख रहा है आई I T M के, यानी कि Indian Institutes of Information Technology and Management Kerala, इसी को अब डिजिटल यूनिवर्सिटी बना दिया और अब इसका नाम है Kerala University of Digital Sciences Innovation and Technology, आसान भाषा में डिजिटल यूनिवर्सिटी। क्लियर है? तो स्नेकपीडिया और डिजिटल यूनिवर्सिटी, बहुत बढ़िया। आगे आ जाओ भैया, Bharti AXA general insurance, general insurance company है, इंश्योरेंस कंपनी है, बीमा उमा करती है। इन्होंने भैया कृषि सखा एक ऐप है उसको लॉन्च किया। कृषि सखा आप समझ गए होंगे, किसानों की मदद करने के लिए बना हुआ है, ठीक है। ये क्या करेगा, फसल की बीमा से संबंधित, फसल के बारे में जितनी चीजें, वैज्ञानिक रूप से फसल की खेती करना, उसकी बुआई करना, या प्रमुख फसलों की कटाई के बारे में जितनी सारी जानकारियां होंगी सब उसमें उपलब्ध होती हैं। क्या क्या आपको बीमा मिलेगा, किस बीज पे मिलेगा, किस खाद पे मिलेगा, सारी जानकारियां उसमें मिल जाएगी। आप किसमें, कौन से मौसम में क्या उगाओगे, क्या नहीं उगाओगे, सब कुछ दिया हुआ है। इसलिए नाम है कृषि सखा ऐप। क्लियर? बहुत बढ़िया। किसने लॉन्च किया है? Bharti AXA general insurance company ने। बहुत बढ़िया साहब, चलो आगे चलते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों खेल की।
है ना। खेल की बात होगी अभी थोड़ी सी, तो चलो सुन लो फटाफट से क्या है भैया। भाई इस बंदी का नाम देखो, मैंने एक बार current affairs में कवर भी किया था, ये है जैस्मिन हैरिसन, ठीक है। क्या किया इन्होंने, ये सबसे कम उम्र की, देखो एक आप जानते हो ना, इंग्लिश चैनल को पार करने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? आरती साहा, ये नाम भूलिए मत, इंग्लिश चैनल को पार करने वाली, ठीक है। अभी ये कौन है? ये सबसे कम उम्र की हैं जैस्मिन हैरिसन, इनकी उम्र देख लो आप सिर्फ 21 साल है। और इस बंदी ने, है ना, आपको बना के दिखाऊंगा मैं उस चीज को, इस बंदी ने, जैसे देखो ये तो आप सभी जानते हो कि हमारा एकमात्र महासागर जो एस लेटर का दिखता है, जो एस लेटर का दिखता है वो अटलांटिक महासागर है, अटलांटिक महासागर है, अटलांटिक ओशियन है, ठीक है। तो ये, और अटलांटिक ओशियन के इस तरफ पड़ता है आपका यूरोप, है ना, और इस तरफ पड़ता है आपका अमेरिका, यानी यूएसए पूरा, यूएसए में इधर पे ऊपर कनाडा, फिर दुनियादारी। तो ये अटलांटिक महासागर है। तो इसने क्या किया है, यहां पर ये स्पेन, यूरोप में आएगा स्पेन, तो स्पेन का एक कैनरी आइलैंड है अटलांटिक महासागर में, उस कैनरी आइलैंड से, ये कैनरी आइलैंड, कैनरी आइलैंड से लेकर के यहां पर क्या, देखो नाम बता देता हूं आपको, एंटीगुआ, दिख रहा है, है ना, स्पेन के कैनरी आइलैंड से एंटीगुआ, एंटीगुआ यहां पड़ेगा बिल्कुल, ये एंटीगुआ, मतलब पूरा अटलांटिक महासागर पार किया इसने। तो अकेली महिला, और वो भी अकेले, अकेली महिला, सबसे कम उम्र की महिला जिसने ये पार किया, वो कौन है? जैस्मिन हैरिसन है, ठीक है। तो अटलांटिक महासागर पार कर चुकी हैं ये, ये इनका ये ध्यान रखना है स्पोर्ट्स में, बहुत बढ़िया। भाई तमिलनाडु, तमिलनाडु टीम के पहले तो आपको पता होना चाहिए कि कौन है अपने कैप्टन, कोई और नहीं है, दिनेश कार्तिक साहब हैं। और इन्होंने अभी अभी जिता दिया है क्या भैया, Syed Mushtaq Ali T twenty trophy B दो हजार बीस इक्कीस। देखो तो इसमें क्या ध्यान रखना है, पहले तो आपको ये ध्यान रहे, दिमाग में घुसेड़ लो बिल्कुल, क्या कि ये जो अपना Syed Mushtaq Ali T twenty trophy है, टी ट्वेंटी ट्रॉफी है, ये किससे जुड़ा हुआ है, किस खेल से जुड़ा हुआ है, तो खेल से पूछ लिया जा सकता है। मान लो नहीं पूछा कि किसने जीता तो ये पूछ लें किससे खेल से, तो क्रिकेट से जुड़ा हुआ है, ठीक है। और अभी किसने जीत लिया, दिनेश कार्तिक। दिनेश कार्तिक कौन सी टीम को हेड करते हैं, तमिलनाडु को। और आप देखो तमिलनाडु को इन्होंने ये दूसरी बार जितवाया है, दूसरी बार, दोनों बार कैप्टन दिनेश कार्तिक ही थे, ठीक है। और ये अभी तेरह साल के बाद जीता, तेरह साल से पहले इन्होंने जब जीता था तब भी दिनेश कार्तिक ही इनके कैप्टन थे, ठीक है। और उस समय भी जीता था इन्होंने सैयद मुश्ताक अली टी ट्वेंटी। तो याद रखना सैयद मुश्ताक अली क्रिकेट से जुड़ा जुड़ा हुआ, और तमिलनाडु ने इस बार जीता, कैप्टन दिनेश कार्तिक साहब थे। बस इतना याद रखिए, हो गया काम खत्म, ठीक है, दोनों चीजें। भाई खेलो इंडिया के बारे में थोड़ा सा क्लियर हो जाइए, क्या क्या चीजें खेलो इंडिया की हैं और क्या नहीं है, ठीक है, बहुत ध्यान सुनिएगा। देखो एक आप पहले तो दो यहां पे क्लियर कर लो कि खेलो इंडिया एक यूनिवर्सिटी गेम है जो अलग चल रहा है, और एक खेलो इंडिया विंटर स्पोर्ट्स है जो अलग चल रहा है। इन दोनों में क्लियर हो जाएगा। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम मतलब यूनिवर्सिटी गेम, यूनिवर्सिटी के गेम है वो, और खेलो इंडिया विंटर स्पोर्ट्स है जिसमें सब भाग ले सकते हैं, ठीक है। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम में क्या है, अंडर 25, जो अंडर 25 है यूनिवर्सिटी क्या है ना, तो यूनिवर्सिटी 25 से ऊपर थोड़ी ना लोग होंगे बंदे, तो अंडर 25 के बंदे उसमें भाग लेते हैं, ठीक है। यूनिवर्सिटी गेम जो है वो कहां कहां हुआ है, वो यूनिवर्सिटी गेम अभी हुआ था भुवनेश्वर में, और अब नया नया होने वाला है कर्नाटक में, ठीक है। पहले हुआ था भुवनेश्वर उड़ीसा में, अभी इसे सेकंड वाला जो हो रहा है यूनिवर्सिटी गेम वो होगा कर्नाटक में। अभी जब कर्नाटक में होने वाला तो उसमें दो गेम को जोड़ दिया गया है, एक योगासन और एक मलखम। मलखम जो कि मध्य प्रदेश का राजकीय खेल भी है, समझ गए। तो दो खेल जोड़ दिए गए हैं किसमें, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम। पहले हुआ था भुवनेश्वर में, अब हो रहा है कर्नाटक में। कर्नाटक में दो गेम जोड़ दिए गए, मलखम और आपके योगासन, ठीक है। मलखम जो कि मध्य प्रदेश का राजकीय खेल भी है। और अभी मैं आपको जिस बारे में बता रहा हूं वो है Khelo India winter sports. Khelo India ये भी दो हो चुके हैं दोस्तों, और दोनों बार ही ये आपको जम्मू कश्मीर में मिलेंगे। जो पहला खेलो इंडिया था विंटर स्पोर्ट्स वो हुआ था जांस्कर। जांस्कर घाटी कहां पर आती है, लद्दाख में। और जो दूसरा खेलो इंडिया है विंटर स्पोर्ट्स वो आपका हुआ है गुलमर्ग की घाटी। गुलमर्ग की घाटी कहां है, ये जम्मू कश्मीर में है। आप समझ पा रहे हैं, अब जम्मू कश्मीर अलग है, जम्मू कश्मीर है ना, और ये दोनों केंद्र शासित प्रदेश है, लद्दाख और जम्मू कश्मीर, ये सब समझ में आता होगा आपके, है ना। लद्दाख की राजधानी कारगिल है, आप सबको भी पता है, और जम्मू कश्मीर की आपको सामने दिखी रही है, समझ गया ना मेरी बात। दो अलग अलग। तो पहले लद्दाख की घाटी जांस्कर में हुआ था नंबर वन, और अभी दूसरा वाला कहां पर हुआ है, गुलमर्ग में, ये जम्मू कश्मीर में है। होप सो क्लियर हो रही है बातें, क्लियर है। तो ये विंटर स्पोर्ट्स है। और यूनिवर्सिटी गेम कहां कहां हुए थे, एक बार उड़ीसा में सबसे पहला, और दूसरा वाला आपके कर्नाटक में हुआ था। कर्नाटक में जब हो रहा था तो उसमें दो गेम जोड़ दिए गए हैं, कौन कौन से, योगासन और ये वाले, क्लियर है। तो देखिए विंटर स्पोर्ट्स से तो बनी बात है, आप समझ गए होंगे। आइस हॉकी इसमें होगा, स्नो स्कीइंग होगा। स्नो स्कीइंग होता है ऐसे दो चपटे पैर बड़े बड़े बतख टाइप के होते हैं और ऐसे घसीटते हुए चले जाओ और डिजाइन बनाते चले जाओ पीछे आगे, ठीक है, वो सब होता है। याल्क आपने देखा होगा, बड़ा बड़ा बिल्कुल बिल्कुल बाल होते हैं उसके खूब सारे, और घुड़सवारी भी वहां पे होगी, बर्फ पर चढ़ने और तीर अंदाजी भी होगी बिल्कुल, है ना, आंखों गोल दो जिसकी जो गोलना है। तो बस भैया वही सेम यहां पर भी होगा, कुछ नया नहीं होगा, सेम चीजें हैं, ठीक है। तो ये रहा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स जो मैंने आपको बता दिया। सबसे पहले कहां हुआ था, उड़ीसा भुवनेश्वर में। अभी दूसरा कहां होने वाला है, कर्नाटक में। कर्नाटक में जब हो रहा तो दो गेम कौन से जुड़े गए हैं, योगासन और मलखम। क्लियर हो गया, देखो सब याद है आपको, बहुत बढ़िया, शाबाश। चलिए भैया अगला है, अच्छा याद रखो जो ये होने वाला है, कहां चला गया ये यूनिवर्सिटी गेम्स, मानदंड नहीं पता, चलो जान छोड़ो भैया। अहमदाबाद, अहमदाबाद में दो स्टेडियम है, एक तो सरदार पटेल स्टेडियम है ही है, और दूसरा स्टेडियम अहमदाबाद में था वो मोटेरा स्टेडियम था। तो मोटेरा स्टेडियम का नाम अब बदल करके रख दिया गया है नरेंद्र मोदी स्टेडियम, ठीक है। जिस तरह से मध्य प्रदेश में जो होशंगाबाद जिला आता है उसका नाम अब क्या कर दिया गया है, नर्मदापुरम। क्लियर हो रही है बात, है ना, नर्मदापुरम रख दिया गया है। और ये अहमदाबाद का मोटेरा स्टेडियम अब नरेंद्र मोदी स्टेडियम है। दोस्तों इसमें खास बात यह है कि ये पूरी लाल मिट्टी और काली मिट्टी से बना हुआ है। इसमें जो प्रैक्टिस वाली पिच है और जो मेन पिच है वो दोनों के दोनों समान मिट्टी से बना है, और ये ऐसा पहला स्टेडियम है। इसमें टोटल ग्यारह पिच है, तिरसठ एकड़ में ये फैला हुआ है, ठीक है। अभी इसमें क्या होने वाला है, तीसरा भारत और इंग्लैंड का टेस्ट मैच होगा और ये पिंक बॉल से खेला जाएगा, समझ गए। तो ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी है। और ये दुनिया का एकमात्र स्टेडियम मैंने बता दिया आपको जिसमें जो मुख्य पिच है और जो अभ्यास वाली पिचें हैं उन सभी में समान मिट्टी का उपयोग किया गया है। ग्यारह पिच के साथ नाम बदल दिया गया। बहुत बढ़िया, चलो आगे चल लो।
भाई। हालांकि इससे क्वेश्चन आने के बहुत कम चांस है, लेकिन फिर भी हमें याद तो रखना पड़ेगा क्योंकि ये पहला है, दूसरा तीसरा होता तो मैं इसको नहीं लेता, ठीक है। तो फर्स्ट एशियन, एशिया आप समझ गए पूरा एशिया, एशियन ऑनलाइन, ठीक है, शूटिंग और चैंपियनशिप। तो देखिए इसमें जो है हमारी 24 सदस्यीय टीम गई थी और इन्होंने भैया स्वर्ण पदक जो है जीता और सबसे ज्यादा पदक जीत करके ये तालिका में सबसे ऊपर है, बस इतना याद रखना है। उन बंदों के नाम याद रख लीजिए जो इसमें मुख्य थे। एक तो सौरभ चौधरी, नाम याद रखो, कभी कभी क्या होता है इनमें से कौन नहीं है ऐसा पूछ लेंगे, है ना, तो याद रखेंगे। तो सौरभ चौधरी भी एक शूटर है, अब वो क्या चलाते हैं थोड़ा सा मत जाइए उतना अंदर, पर ठीक है, सौरभ चौधरी हो गए। अगर आप एक बार इनको सुनना है बस आपको, सौरभ, सौरभ चौधरी आपके किससे जुड़े हुए हैं आपको याद रखना है, बस शूटिंग से जुड़े हुए हैं। इस तरह से दिव्यांश सिंह पवार, इस तरह से आपके कैनन चेन्नई और एक आपके राजेश्वरी कुमारी, महिलाओं में एक ही है यहाँ पे ये, तो मेरे ख्याल से आपको राजेश्वरी नाम तो याद रखो ही रखो, भले एक बार लड़कों को छोड़ दो, लड़कों को वैसे ही कोई नहीं पूछ रहा है, समझ गए आप मेरी बात, तो आप राजेश्वरी याद रखो, जब कोई नहीं पूछ रहा तो आप भी क्यों पूछोगे, आप भी राजेश्वरी याद रखो भाई, खत्म है काम। और भैया ये कुवैत में हुआ है, ठीक है, बस इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है इसमें दोस्तों। चलिए भाई देखो, ऑस्ट्रेलिया का हॉल ऑफ फेम है, है ना, उसमें वो बड़े-बड़े क्रिकेटरों को, अ, हास-, मतलब, जो है दर्ज करते हैं। तो इस बार हॉल ऑफ फेम में किसका नाम आया है? हॉल ऑफ फेम में आया है इनके पूर्व तेज गेंदबाज है, दिख रहा है आपको लगान टीम के, वो, वो वैसे काली मूछ वाला, वो हम्म, बिल्कुल मुंह मार देता है यहाँ पे एकदम, सर्वर फोड़ देता सबके, बिल्कुल बराबर कर देता है, वही वाला। तो ये दिख रहा है आप लगान वाला वही तो, लेकिन अब उसका भी मेरे को नाम नहीं मालूम है, शायद मैच ना करता हूँ भगवान जाने, पर अभी के लिए इनका नाम है मर्व ह्यूजेस। मर्व ह्यूजेस, नाम में मर्व है इसके, समझ पा रहे हैं मेरी बात। तो इनको अब भैया ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेट हॉल ऑफ फेम में शामिल कर लिया गया है, समझ गए आप। चलो तो देख लो भाई अगला, तो इस, अ, मुच्छड़ का ध्यान रखेंगे, है ना, ये लगान फिल्म की तरह दिख भी रहा होगा आपको, बहुत बढ़िया। चलो अगला भाई देखो, दो क्रिकेटरों का नाम याद रख लो, दो क्रिकेटरों का कौन कौन, एक नमन ओझा है और दूसरे अपने यूसुफ पठान है, दोनों ने ले लिया संन्यास, ठीक है, दोनों ने संन्यास ले लिया है और हर फील्ड से संन्यास ले लिया है। नमन ओझा, नमन ओझा मध्य प्रदेश टीम से खेलते थे, वहां से इनकी शुरुआत हुई थी, क्लियर हो गई। तो आपसे पूछ सकते हैं कि नमन ओझा कहां से बिलोंग भी करते हैं, तो थोड़ा ध्यान रखिएगा, इन्होंने मध्य प्रदेश टीम से शुरू, शुरू किया था खेलना, बस ठीक है। बाकी रणजी में ये सबसे ज्यादा, अ, जो है, अ, विकेट के पीछे आउट करने वाले बंदे रहे हैं, उनका रिकॉर्ड है रणजी में है, लेकिन समझ गए आप, है ना, एक ओडीआई खेला है, दो इतना खेले हैं, तो इनके बारे में इतनी खास चीजें हैं। मेन याद रखना है कि नमन ओझा जी ने ये कर लिया। यूसुफ पठान आप सबको पता है, ये भैया सत्तावन ODI match, one day international इतने खेल चुके हैं, और टी ट्वेंटी है ना, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल खेले हैं बाईस और सत्तावन। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि दो हज़ार सात में जब टी ट्वेंटी विश्व कप भारत जीता था तब भी ये उस टीम के हिस्से थे, और जब हमने दो हज़ार ग्यारह में ओडीआई विश्व कप यानी वर्ल्ड कप जीता, यानी दोनों वर्ल्ड कप टी ट्वेंटी का भी और विश्व कप ये जो अभी है ना, तो उन दोनों को ही जब ये जीत रहे थे तब ये भारत की टीम में थे, तो इन्होंने भी संन्यास ले लिया। दो नाम याद रख लीजिए, खत्म है काम।
भाई अगला देखो, मैंने कहा था ना कोरोना काल में जो चीजें हटी तो हटी। वीवो सभी जानते हैं, वीवो मोबाइल खूब चलाते हैं उसके वीवो के, वीवो को हटा दिया गया था। किससे? आईपीएल के ऊपर वीवो लिखा आता था। क्यों? क्योंकि वीवो स्पॉन्सर करता था, पैसे लगाता था इस गेम में, तो उसके पास एक टैग था स्पॉन्सर का आईपीएल का। फिर बाद में जब कोरोना आया तो उसको निकाल दिया गया और हमारी एक ऑनलाइन गेमिंग प्लेटफॉर्म है जिसका नाम ड्रीम इलेवन है। आपने देखा होगा धोनी ड्रीम इलेवन के खूब प्रचार में रहते थे, ठीक है। तो ड्रीम इलेवन ने जगह ले ली थी, तो आपने देखा होगा आईपीएल के ऊपर लिखा था ड्रीम इलेवन आईपीएल, ठीक है। तो अब ड्रीम इलेवन को फिर से हटा दिया गया है और वीवो ने फिर से अपना टैग हासिल कर लिया है। ये जानकारी हमें दी थी आईपीएल के जो गवर्निंग काउंसिल के अध्यक्ष हैं ब्रजेश पटेल ने। मतलब फिर से अब क्या लिखा मिलेगा आपको, ये देखो दिख रहा है वीवो, वीवो आईपीएल लिखा मिलेगा आपको। पहले क्या मिल रहा था अभी थोड़ी देर पहले 2020 में आपको क्या लिखा मिला था, ड्रीम इलेवन। तो ड्रीम इलेवन फिर से हट गया, वीवो ने फिर से अपना स्थान ले लिया है, ठीक है। क्या हो रहा है मैं नहीं जानता, अब चलने दो जो भी हो रहा है। भैया अगला स्पोर्ट्स नाम ये रही, इनका ध्यान रखिए, उसका नहीं है ना, उधर मत देखो इधर देखो। ये है कौन? अंकिता रैना, है ना। ये भैया पहला डब्ल्यूटीए खिताब जीत लिया इन्होंने, ठीक है, पहला डब्ल्यूटीए खिताब जीता, साथ में जीता इसलिए वो साथ में खड़ी हुई है, ठीक है। आपको ये ध्यान रखना है जिस गेम की सानिया मिर्जा खिलाड़ी है उसी गेम की ये है, मालूम है ना, लॉन टेनिस है ना, कूद कूद के इधर उधर मारते रहो भैया। अंकिता रैना इनका नाम है, नाम याद रख लो दोस्तों, ठीक है। इनकी रूसी साथी थी कामिला राखीमोवा, ठीक, वहां हम उसमें नहीं जाएंगे पर तुम तो बस याद रख लो क्या नाम है, कामिला, कुछ तो अच्छा लिख देता, पता नहीं क्या लिखते हैं, कामिला राखीमोवा। तो इन्होंने ये साथ में जीता है। और अब ये याद रखिए कि ये 28 साल की उम्र में डब्ल्यूटीए युगल रैंकिंग में शीर्ष 100 में आ गई। टॉप रैंकिंग होती है 100, टॉप 100, तो अभी तक उसमें सानिया मिर्जा थी, टॉप 100 में आती है सानिया मिर्जा। अब एक और खिलाड़ी आ गई हैं अंकिता रैना, बस इतना याद रखो, ठीक है, याद रखो सानिया मिर्जा के बाद शीर्ष 100 में पहुंचने वाली दूसरी भारतीय महिला है ये। तो दूसरी भारतीय महिला कौन है जो शीर्ष 100 में पहुंची हो लॉन टेनिस में रैंकिंग में, वो है अंकिता रैना। क्लियर है? सुरेश रैना से इनका कोई लेना देना नहीं है, तो कोई भी कनेक्शन मत बिठाना। बहुत बढ़िया, चलो अगला भाई मनिका बत्रा। अभी आपने देखा वो लॉन टेनिस था, अभी ये जो है ये टेबल टेनिस है, ठीक है, ये रहा टेबल टेनिस आपको दिख रहा होगा। तो देखिए टेबल टेनिस, जो हमारा table tennis federation of India है, मालूम है ना फेडरेशन ऑफ इंडिया है, उसके अध्यक्ष कौन है? उसके अध्यक्ष है दुष्यंत चौटाला। दुष्यंत चौटाला कौन है? ये हरियाणा के डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर है, है ना, उप उप मुख्यमंत्री है, समझ गए। तो वो हरियाणा के उप मुख्यमंत्री भी हैं दुष्यंत चौटाला, और उन्हीं को टीटीएफआई यानी कि table tennis federation of India का दोबारा से अध्यक्ष भी चुना गया है सर्वसम्मति से। याद रखिएगा हरियाणा के हैं वो, है ना, दोबारा से बन गए हैं चार साल के, और सबसे कम उम्र में बनने वाले हैं, समझ गए। अभी सिर्फ बत्तीस साल के हैं, मतलब अट्ठाईस साल की उम्र में ये चार साल वो बन चुके हैं, अब फिर से चार साल वो रहेंगे, समझ गए। तो दुष्यंत चौटाला का नाम याद रखिए। तो वो table tennis federation of India है, पूरा फेडरेशन जो इंडिया का टेबल टेनिस है। अभी हम बात कर रहे हैं टेबल टेनिस की एक खिलाड़ी मनिका बत्रा, जिन्होंने कॉमनवेल्थ गेम में स्वर्ण पदक भी जीता हुआ था। तो इन्होंने क्या किया है, अभी जो हो रहा था नेशनल टेबल टेनिस चैंपियनशिप में महिला एकल खिताब जीत लिया, सिंगल वाला, है ना, बिल्कुल जीत लिया। याद रखो किसमें, Table tennis, national table tennis championship में, है ना। राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक था ही उनके पास और अभी एक और जीत लिया, ठीक है। अब इनकी जो विश्व रैंकिंग है ये भी टॉप हंड्रेड में आती है, देख रहे हो, तिरसठवें टेबल टेनिस में, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया भाई, अब आ जाइए, देखिए फिर से लॉन टेनिस, अंकिता रैना वाला, सानिया मिर्जा वाला। अब उसमें टॉप की बात करते हैं, तो उसमें जो टॉप की महिला है जिन्होंने अभी अभी ऑस्ट्रेलियन ओपन जीत लिया है, ऑस्ट्रेलियन ओपन जीता है, वो है कौन? अपनी जापान की नाओमी ओसाका, ठीक है, नाओमी ओसाका, ठीक है, ये जापान की है। जापान के राजा का नाम क्या है? नारुहितो, भूलियो नहीं, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो ये है नाओमी ओसाका, ये ऑस्ट्रेलियन ओपन को जीतने वाली है महिला। लेकिन पुरुषों में भी किसने जीता होगा? तो ये नाओमी ओसाका महिलाओं में है, और पुरुषों में जिसने ऑस्ट्रेलियन ओपन जीता है कोई और नहीं है, नोवाक जोकोविच। ये जापान के नहीं है, नाम भले आपको वैसा लग रहा हो पर ये जापान के नहीं है, सर्बियन खिलाड़ी है, सर्बिया के हैं, ठीक है, समझ में आ रही है मेरी बात, बहुत बढ़िया, ठीक है। सर्बिया यूरोप में आता है, आप सबको पता होगा। ये जापान है, नाओमी ओसाका, नोवाक जोकोविच, ये लड़कों में, ये लड़कियों में। और वो कौन है? मनिका बत्रा, टेबल टेनिस, बहुत बढ़िया साहब। चलिए भाई, भाई एक और याद रखिए, क्रिस मॉरिस, ये आईपीएल टीम के अब तक के इतिहास के सबसे महंगे खिलाड़ी, मतलब अब तक सबसे महंगा खिलाड़ी बिकने वाला कोई अगर है तो क्रिस मॉरिस है पूरे इतिहास में। 25 करोड़ में इसको खरीद लिया राजस्थान रॉयल्स ने। इनसे पहले जो अभी तक ये टैग जिसके पास था महंगा होने का, वो युवराज सिंह के पास था, जब उनको दिल्ली डेयर डेविल्स ने 2015 के आईपीएल में खरीदा था 16 करोड़ रुपए में। अब देख रहे हो सीधा 10 पार हो गया बंदा, है ना, 1 करोड़ और बचा, नहीं तो सीधा 10 था भी 9 करोड़ ज्यादा है बस। क्लियर हो रही बात, बहुत बढ़िया था भैया। अगली चीज है कि इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी ने 2032 के ओलंपिक खेलों की मेजबानी किसको दी है? तो आपको याद रखना है ये दी गई है ऑस्ट्रेलिया के ब्रिस्बेन को। ऑस्ट्रेलिया में आता है ब्रिस्बेन, वहां पे होगा। देखिए ऑस्ट्रेलिया में ही आता है क्वींसलैंड, क्वींसलैंड में ही अभी 2018 का राष्ट्रमंडल खेल हुआ था, मनिका बत्रा उसमें स्वर्ण पदक, आप सब समझ रहे होंगे मेरी बात, ठीक है। तो अभी ऑस्ट्रेलिया के ब्रिस्बेन को ही 2032 का ओलंपिक जो है वो सौंपा गया है कि आप कराइए, क्योंकि उनका मैनेजमेंट बहुत अच्छा है, मास्टर मास्टरी है उनके पास प्लान की, प्रमुख कार्यों की, बस इस वजह से, ठीक है। तो याद रखना है कि दो हज़ार बत्तीस, दो हज़ार बत्तीस का ओलंपिक खेल कहाँ होगा? ऑस्ट्रेलिया के ब्रिस्बेन में होगा। चलो भाई, ये है वो दुष्यंत चौटाला जिनके बारे में मैं आपसे बात कर रहा था, है ना, यही है हरियाणा के उप मुख्यमंत्री, ठीक है। हरियाणा के उप मुख्यमंत्री तो हैं, 32 साल के हैं और टीटीएफआई के अध्यक्ष दोबारा चुन लिए गए हैं, सबसे कम उम्र में चुनने जाने वाले ये बंदे, समझ में आ रहा है मेरी बात, है ना। और टीटीएफआई का मुख्यालय कहाँ है? Table tennis federation of India का, ये नई दिल्ली में है। सब बता दिया मैंने आपको। उप मुख्यमंत्री हैं हरियाणा के वर्तमान में और अभी दोबारा से टीटीएफआई के अध्यक्ष चुन लिए गए हैं, ठीक है, दुष्यंत चौटाला उनका नाम है। दोस्तों अब आते हैं कुछ आर्ट और कल्चर की बात कर ले, है ना, नाच कूद की देख लो थोड़ा सा। भैया एम वेंकैया नायडू ने आदि महोत्सव, आदि महोत्सव का कहीं पर भी लेना देना किसी भी आदि भगवान से नहीं है, इन सबसे नहीं, तो इससे कंफ्यूज नहीं होंगे। आदि महोत्सव का लेना देना किससे है दोस्तों? ये उद्घाटन इन्होंने किया, जो आदि महोत्सव का लेना देना आदिवासी समुदायों से है।
तो आपके पास आ सकता है कि कहीं इसका महाकाल से जुड़ाव है या क्या है, नहीं, ये आदिम आदिवासी समुदायों से है, उनकी समृद्धि, उनकी विविध जितनी भी शिल्प है, संस्कृति है, उनको लोगों से परिचित कराने का प्रयास होता है, इसलिए ये मनाया जाता है। समझ गया आप? और वेंकैया नायडू कौन है हमारे? ये हमारे उपराष्ट्रपति हैं, एम वेंकैया नायडू। क्लियर होगी बात, बहुत बढ़िया। और जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट होते हैं वो राज्यसभा के अध्यक्ष भी होते हैं, इसमें भी कोई दिक-, दिल्ली, दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए आपको, समझ गए। तो आदि महोत्सव। चलिए भैया अगला है दोस्तों, उड़ीसा में आता है मां मलेश्वरी, मां समलेश्वरी तीर्थ। ठीक है, पहली बात तो यही याद रख लो कि मान लो इसके बारे में कुछ नहीं पूछा तो यही पूछ लेगा कि आपका समलेश्वरी, मां समलेश्वरी मंदिर कहां पर स्थित है, क्योंकि अभी हाईलाइट है तो पता होना चाहिए। मां समलेश्वरी मंदिर कहां है? उड़ीसा में। क्लियर हो गई बात। तो उड़ीसा में है तो उससे क्या, इसको 200 एकड़ रुपए इसमें, 200 करोड़ रुपए इसमें खर्च किए जा रहे हैं, है ना। क्यों कर रहे हैं भैया? कुछ नहीं, देखो क्या है कि जो मतलब सुंदर लगाना है कि अब कोई हमारा मालूम है ना टूर्स एंड ट्रेवल को हम बढ़ावा दे रहे हैं, तो कोई जब इसे घूमने आए तो उसको अच्छी जगह मिले, परिक्रमा के लिए अच्छी जगह होनी चाहिए जो अभी नहीं थी, तो उस पर खर्च करेंगे। ये देखो लॉन्ग वॉकवे बनाएंगे परिक्रमा के लिए, एंट्री को अच्छा करना है, सेपरेट एंट्री हो, सेपरेट एग्जिट हो। अभी क्या एक ही है, एक ही से निकल रहे हैं, एक ही से आ रहे हैं, समझ गए। तो वो हमें अलग अलग करना है, फायर सेफ्टी का ध्यान रखना है, अच्छे डिवाइन एक अच्छा वो बनाना, तो मतलब काफी खर्चा करना, 200 करोड़ रुपए कम नहीं होता है। तो मेन मुद्दा ये था कि समलेश्वरी मंदिर कहाँ है उड़ीसा में, ये ध्यान रखिए, क्वेश्चन सिर्फ वैसे ही आ सकता है। भैया अब देखते हैं कौन कौन इस धरती से उड़ गए, सब पर बात करेंगे। ऑबिचुअरीज मतलब कौन उड़ गया, मर गया, निपट गया, निधन, पास अवे, गॉन अवे। सुनो ध्यान से भैया, नोबेल पुरस्कार विजेता कौन? पॉल क्रूटजन, ये निकल लिए। अब ये क्यों इंपॉर्टेंट थे? पॉल क्रूटजन को जिस फील्ड में मिला था 1995 में नोबेल मिला, और इन्हें केमिस्ट्री का मिला हुआ था, ठीक है, इन्हें केमिस्ट्री का जो है नोबेल पुरस्कार मिला। लेकिन क्यों? जो आप ओजोन परत सुनते हो ना, तो उसका विघटन, घटन, यानी कि उसका क्षरण कब कम हो रही है, कब जा रही है, कितनी घट रही है, क्या हो रही है, ये सारी बातें सिर्फ इन्होंने ही बताई थी। इसीलिए ये बताने के लिए और ये समझाने के लिए और ये भी बोलने के लिए कि ये एंथ्रोपोसीन वर्ड इन्होंने दिया है कि मानव ही प्रकृति का दुश्मन बनेगा, समझ गए। तो ये सब बातें उन्होंने कही कि मानव की प्रक्रिया जो है पृथ्वी पर काफी प्रभाव पड़ने वाली है, तो उन्होंने एक वर्ड दिया था एंथ्रोपोसीन, इसके लिए भी, और इनके ओजोन के गठन विघटन के संबंध में उन्होंने बहुत सारी जानकारियां दी हैं, उसके लिए भी इन्हें रसायन का जो है यानी केमिस्ट्री का नोबेल पुरस्कार मिला था। नाम याद रख लो, निधन हो गया है, अब नहीं है ये, पॉल क्रूटजन का। दूसरा है भैया, देखो ये एनिमल्स एक झुंड का नाम है, एनिमल झुंड बोल रहा हूं, ग्रुप का नाम है। कौन सा ग्रुप? जो गिटार यानी जो पॉप सिंगर यानी रॉक स्टार तरह का बैंड है, ये एक तरह का बैंड है, तो बैंड का नाम है एनिमल्स होता है। जैसे कि आतिफ असलम के बैंड का नाम है जल, जल द बैंड, इस तरह से इनके बैंड का नाम है एनिमल्स, नाम ही है बैंड का। तो अब मालूम है ना, जब बैंड होता है उसमें कोई गिटार वादक होता है, कोई सिंगर होता है, कोई ड्रमर होता है। तो इनमें से एनिमल्स ग्रुप की जो गिटार वादक थी बहुत फेमस है, ठीक है, उनका नाम है हिल्टन वैलेंटाइन, नाम में ही वैलेंटाइन है, तो हिल्टन वैलेंटाइन का निधन हो गया साहब, ठीक है। इनकी प्रसिद्ध कृति जो थी वो ब्लूज स्टैंडर्ड की, ब्रिटिश बैंड का द हाउस ऑफ राइजिंग, है ना, the house of rising sun इन्होंने बनाया था। बस इतना ध्यान रखिए, गिटार वादक थी, ये ध्यान रखिए, बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए ध्यान रखिए। 77 वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया साहब। भाई अगला है प्रसिद्ध रंगमंच, ठीक है, ये है बंसी कौल साहब, ये रंगमंच निर्देशक थे और स्टेज डिजाइनर थे, इनका भी निधन हो गया है। भोपाल में एक थिएटर है जो समूह है वो इन्हीं का है, इसके संस्थापक हैं वो, ठीक है। भोपाल में एक थिएटर समूह है, उसके संस्थापक बंसी कौल साहब थे, इनका निधन हो गया है। इनको 1995 में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार भी मिला था, ठीक है। वो सब याद मत रखिए, मुद्दा ये है कि बंसी कौल साहब कौन थे, ये थे, ये ऐसे मिलेगा आपको, है ना, रंगमंच निर्देशक, ठीक है, यानी कि थिएटर डायरेक्टर, इंग्लिश में थिएटर डायरेक्टर होगा और स्टेज डिजाइनर होगा, ठीक है। तो ऐसे नाम आ जाए तो बंसी कौल साहब जी का नाम याद रखना। भैया बिहार में भी राज्यपाल रहे, झारखंड के भी राज्यपाल रहे, ठीक है। ये कौन थे? पूर्व राज्यपाल दोनों राज्यों के। ये थे हमारे कानूनविद यानी कानून के जानकार एम रामा जॉइस, इनका भी निधन हो गया। राज्यपाल रहे हैं दो राज्यों के, इसलिए याद रखिएगा। क्लियर होगी बात? तो इनका भी निधन हो चुका है। चलिए बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं। भाई ये चेहरा देख रहे हो आप सभी के सभी, ये है टैंक मैन, आर्मी के टैंक मैन जाने जाते हैं, मेजर जनरल बी के महापात्रा, ठीक है। ये टैंक मैन है। क्या है इनकी कहानी पूरी सुन लो ध्यान से। ये मतलब सारी चीजें, सारे युद्ध के बारे में इनको पता होता था। ये देखो भारत पाक युद्ध के अनुभवी है ना, आपने तीन युद्ध सुना ही है आपने, 1962 में भारत चीन का हुआ था, 1965 और 71 में हमने पाकिस्तान के साथ लड़ा हुआ था। तो इनने कई लड़ाइयों में भाग लिया था और इनकी जो ये जिस फील्ड को संभालते थे वो टैंक था, टैंक में घुसे रहते थे, है ना, आर्म्ड कॉप्स में, यानी कि टैंक, कॉप्स मतलब यहाँ पे टैंक है, मैं एक कॉम्बैट ऑफिसर के रूप में, इन्हें कॉम्बैट लड़ाका नाम ही है इनका, लड़ाका अधिकारी, कॉम्बैट ऑफिसर, भर्ती ही वैसा हुआ, ठीक है। तो टैंक मैन, अंदर टैंक मैन, अंदर टैंक, टैंक इतने अच्छे से ये ऑपरेट कर लेते थे, आप समझ पा रहे हो, यानी तीनों युद्धों में इन्होंने टैंक चलाया है, ये बता रहा हूं आपको। क्लियर होगी बात? तो टैंक मैन के नाम से जाने जाते हैं इन्हें। महापात्रा जी को अति विशिष्ट सेवा मेडल से भी सम्मानित किया जा चुका है, तो याद रखिए इनका भी निधन हो गया है, यानी कि हमारे टैंक मैन। तो आपसे क्वेश्चन आएगा टैंक मैन किसे कहा जाता था, लिखा होगा वहां पे महापात्रा, बंसी कौल साहब, और भी बाकी सारे नाम लिख देंगे जो मैंने आपको बताया, जितनी भी डेथ हुई है ना ये सारी, ये सारे नाम लिख देंगे, रामा जॉइस, बंसी कौल और महापात्रा, इनमें से कौन सा टैंक मैन है, तो आपको बताना पड़ेगा कि महापात्रा जी टैंक मैन। बहुत बढ़िया भैया। अब एक नाम यहां पर देख लो आप, ये इनको आप जान रहे होगे, ये कौन है, ये है कैप्टन सतीश शर्मा, ये भी निकल लिए। इनकी खासियत ये थी कि जब आपने देखा होगा 1991 में जब राजीव गांधी की हत्या हुई, तो राजीव गांधी कहीं से तो जीत के आए होंगे ना लोकसभा में, है ना, कहीं से तो जीते आए होंगे, तो वो अमेठी था, यूपी का अमेठी था। तो जैसे ही उनको उड़ा दिया गया, है ना, जब उनका देहांत हो गया तो उनकी जगह खाली हुई, तो उस सीट से कौन लड़े, तो उससे सेकंड नंबर ठीक राजीव गांधी के बाद अमेठी से जो चुन के आए वो यही थे।
वो यही है, सतीश शर्मा पासेस अवे, समझ गया ना, यानी कि कैप्टन सतीश शर्मा, सिर्फ यही थे जो अमेठी से उनके बाद जस्ट लड़े थे। और ये क्या थे भैया, ये नरसिम्हा राव जी की जब सरकार थी तो उस समय ये पेट्रोलियम मंत्री भी रहे हैं, ठीक है। तिहत्तर वर्ष के थे, गोवा में निधन हो गया, और कुछ नहीं जानना इनके बारे में आपको, बस इतनी चीजें मैंने बता दी। राज्यसभा के मेंबर थे भाई। अगली जो मृत्यु हुई है वो है हमारे ट्राई के चेयरमैन। ट्राई क्या होता है दोस्तों? ट्राई का मतलब होता है टेलीकॉम रेगुलेटरी, यानी जितने भी आप इंटरनेट यूज करते हो उसमें आ, उस पर नजर रखने वाले, है ना, कि भैया फाइव जी है, टू जी है, थ्री जी है, ये सब बांटने वाली अथॉरिटी, यही अथॉरिटी है। क्लियर हो गया? तो इसके चेयरमैन रहे थे राहुल खुल्लर, आईएएस ऑफिसर है, ठीक है, अड़सठ साल की उम्र, देख रहे हो कितने कम जीते हैं, देख रहे हो आप, इसलिए परेशान मत हुआ करो, ज्यादा नहीं जीना अपने को। यहाँ देखो सिक्सटी एट ईयर्स है ना, फिर ये निपट गए, चल दिए भैया, खत्म हो गई काम, ठीक, और कुछ नहीं है। और ट्राई के चेयरमैन ये रहे, है ना, तीन साल तक रहे, सर्व किया उन्होंने और खत्म। राहुल खुल्लर इनका नाम है, बस आपको इतना ध्यान रखना है दोस्तों। फिर से देखो यहां पर ये रहा भारत, और भारत से आप जब ऐसे आओगे ना, Myanmar, Thailand, Vietnam, Philippines, Malaysia, Indonesia, और ये नीचे ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के जस्ट यहां पर देखिए Papua New Guinea, Papua New Guinea के संस्थापक, ये दिख रहा है, ये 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 क्या लाइन जा रही है सबको मालूम होगा, भूमध्य रेखा। भूमध्य रेखा से जस्ट नीचे है पापुआ न्यू गिनी। इस पापुआ न्यू गिनी को बनाने वाले संस्थापक ये शख्स आपको सामने दिख रहा है, ठीक है, इनका नाम देख लो, इनका नाम है माइकल सोमारे। अब नहीं है बेचारे, अब तो चल बसे, ठीक है, माइकल सोमारे, ठीक है, यही प्रधानमंत्री भी थे, संस्थापक यही है, पापुआ न्यू गिनी को बनाने वाले यही है, इसको ढूंढने वाले बनाने वाले यही हैं, और यही उसके पहले प्रधानमंत्री थे। बनी बात है, जो ढूंढेगा वही प्रधानमंत्री बनेगा, कोई दिक्कत ही नहीं बात, ठीक है। तो उनका निधन हो गया है। तीन बार प्रधानमंत्री रहे ये पापुआ न्यू गिनी के। क्या नाम है इनका? माइकल सोमारे। क्लियर है। इन्होंने ही प्रशांत महासागर को यहां से इसका एरिया जो है उसको ऑस्ट्रेलिया से आजाद भी कराने के लिए बहुत सारी चीजें की थी, पापुआ न्यू गिनी को भी बसाया था। ये सब इनके बारे में आपको ध्यान रखना है। क्लियर है दोस्तों। और पापुआ न्यू गिनी की राजधानी का नाम क्या है? Port Moresby, Somare Moresby. Clear होगी बात? बहुत बढ़िया, याद रखो संस्थापक है इसलिए। कहां पर पड़ रहा है? इंडिया से लोकेशन देखा करो, ठीक है, Bay of Bengal, Gulf of Thailand और बांदा सी, ये करते हुए आप यहां पापुआ न्यू गिनी पहुंच जाओगे, ऑस्ट्रेलिया के ठीक ऊपर। क्लियर हो गया, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया के ब्रिस्बेन को आपको मालूम है ओलंपिक होने वाला है वहां पे, बहुत बढ़िया। ये कोरल सी यहाँ पे दिख रहा हो भाई। अब बात करते हैं अपॉइंटमेंट यानी कि नियुक्तियों की, है ना, बहुत देर से मृत्यु देख रहे हो भाई। विजय सांपला, सांप नहीं लाएंगे, ये नाम है उनका विजय सांपला, ठीक है। ये बनाए गए हैं चेयरमैन एनसीएससी के। अब एनसीएससी क्या होता है? National commission for schedule caste, ठीक है। देखिए आपने सुना होगा कि हमारे पास कई सारे आयोग होते हैं, उनमें से ये जो नेशनल कमीशन है शेड्यूल कास्ट का, है ना, अनुसूचित जाति का, ये भी तो एक निकाय है, एक आयोग है। तो नीति आयोग में और इस आयोग में क्या अंतर होता है दोस्तों? देखो नीति आयोग जो है वो असंवैधानिक निकाय है, यानी कि वो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है, जबकि एनसीएससी एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। अब ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी किसे कहते हैं? जो कि कॉन्स्टिट्यूशन में दर्ज होती है। मतलब नीति आयोग आपको किसी आर्टिकल में लिखा नहीं मिलेगा, संविधान में कहीं पर भी उसके बारे में जिक्र नहीं हुआ होगा, लेकिन एनसीएससी के बारे में संविधान में जिक्र हुआ होगा। और अगर जिसका भी जिक्र होता है तो फिर किसी न किसी आर्टिकल में तो होगा, तभी तो संविधान में जिक्र माना जाएगा उसका। तो ये जो है एनसीएससी किस आर्टिकल में उपलब्ध है, ये आपको मिलेगा आर्टिकल नंबर 338, पलटाना आपको मिल जाएगा वहां पर, क्या आपको एनसीएससी मिल जाएगा, समझ गए। तो उसके चेयरमैन अभी कौन बने? ये पगड़ीधारी है ना, विजय सांपला जी बनाए गए हैं। इनका काम क्या होता है एनसीएससी वालों का? ये क्या करते हैं कि जैसे मान लो कि अनुसूचित जाति, और सिर्फ अनुसूचित जाति नहीं, जो एंग्लो इंडियंस होते हैं दोनों का, अनुसूचित जाति प्लस एंग्लो इंडियन, दोनों का शोषण के विरुद्ध या उनका शोषण ना होने पाए इस पर ये काम करती रहती है संस्था। तो विजय सांपला जी इसके चेयरमैन बने हैं, आर्टिकल नंबर 338। समझ गए हो गए आप, बहुत बढ़िया, ठीक है भाई। बीसीसीआई सेक्रेटरी जो थे, सेक्रेटरी जो थे है ना, सचिव जो थे बीसीसीआई सेक्रेटरी यानी कि सचिव जे शाह। अब जे शाह को बना दिया गया है प्रेसिडेंट, लेकिन कहां का? एसीसी। एसीसी क्या है दोस्तों? एशियन क्रिकेट काउंसिल, ठीक है। ये एशिया का जो क्रिकेट काउंसिल है, तो अब उसके जो प्रेसिडेंट हैं वो हमारे ये हो गई सबसे कम उम्र में बनने वाले प्रेसिडेंट हैं। He is the youngest person ever to be appointed to the office, समझ गए, यंगेस्ट पर्सन है। इनके बारे में इतना ही ध्यान रखना है और कुछ भी जरूरत आपको नहीं है, बस इतना याद रख लीजिए। और कि मान लीजिए एसीसी का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो वो श्रीलंका में है, कोलंबो, ठीक, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो जय शाह जो कि बीसीसीआई के सचिव थे, अब उनको क्या बना दिया गया? एसीसी का प्रेसिडेंट बना दिया गया है दोस्तों। चलो बहुत बढ़िया भाई। फिर से देखिए, अब आपकी बारी आती है वियतनाम। थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था ना, ये देखो ऐसे इंडिया से याद करो, म्यांमार, थाईलैंड, वियतनाम, नीचे क्रॉस करते हुए फिलीपींस वगैरह कहां पहुंच गए थे आप? इधर पे पापुआ न्यू गिनी। तो पापुआ न्यू गिनी से ऊपर, भूमध्य रेखा से ऊपर ये वियतनाम, क्लियर है। तो वियतनाम में अभी क्या हुआ है, यहां पर चलती कम्युनिस्ट पार्टी, जैसे इसके ऊपर ये चाइना चले जाओगे ना, ये ये चाइना चल रहा है ऊपर अब, ठीक है। चाइना में भी कम्युनिस्ट पार्टी है, रशिया में भी कम्युनिस्ट पार्टी है, तो ऐसे ही वियतनाम में भी एक कम्युनिस्ट पार्टी है। तो उस कम्युनिस्ट पार्टी में आते हैं गुएन फू ट्रॉग, नाम है ही, है ना, गुएन फू ट्रॉन्ग। अब मुझे तो समझ ही नहीं आता कि यहाँ पे राजधानी का नाम होगा कि क्या होगा, आदमी का नाम होगा कि, जैसे देखा नहीं सोमारे और मोरिसा वो राजधानी, इस तरह से गुएन फू ट्रॉन्ग ये नाम है भाई, ठीक है, ये नाम है। ये वियतनाम की जो सत्तारूढ़ यानी यहाँ पे जो सत्ता करती है जो कम्युनिस्ट पार्टी है, तो उसका प्रमुख चुने गए हैं, है ना, प्रमुख चुन लिए गए भैया ये। अब देखो वियतनाम के बारे में थोड़ी सी चीजें मैं आपको जानकारी दे देता हूं। वियतनाम में सरकार चलाने वाले चार मुख्य नेता होते हैं। कौन कौन होते हैं? एक होता है महासचिव। महासचिव आप देख रहे हो ना, प्रमुख, ये क्या चुने गए हैं? गुएन फू ट्रोंग। ये प्रमुख का मतलब क्या है? महासचिव से सबसे बड़ा महासचिव होता है वहां, फिर आता है वहां प्रधानमंत्री, और फिर ये राष्ट्रपति, और फिर नेशनल असेंबली के अध्यक्ष आते हैं। जो नेशनल असेंबली होगी उसका जो अध्यक्ष होगा वो, तो इस तरह से चार रैंक बटी है। तो आप जिन्हें देख रहे हो ना, गुएन फू ट्रोंग को वियतनाम के, ये वियतनाम के सिर्फ महासचिव ही नहीं है, ये साथ में उसके राष्ट्रपति भी हैं। कहां चला गया राष्ट्रपति? दोनों पदवी लेकर के बैठा बंदा, समझ गए। तो अभी राष्ट्रपति तो थे ही, बनाया गया है ना, महासचिव भी बना दिया गया, मतलब ये सबसे टॉप पोजीशन का व्यक्ति हो गया, सबसे टॉप पोजीशन का व्यक्ति हो गया वहां पे वियतनाम में। वियतनाम की राजधानी देख लो, हनोई, क्लियर हो गया है ना। तो सोमारे जी को याद रखिएगा पापा पापुआ न्यू गिनी से, और ग्वेन फू ट्रोंग को याद रखिएगा वियतनाम से, ठीक है। वियतनाम के आसपास के देख लो, लाओस, थाईलैंड, कोलंबिया, ये सब आता है यहाँ पे, ठीक, बहुत बढ़िया, ठीक। और तो कुछ बचा नहीं इनके बारे में, सबसे बड़ी पोस्ट इन्होंने लेके रखी है, अब क्या बताऊं इनके बारे में। चलो भैया अपॉइंटमेंट इनका हुआ भाई, इन दोनों का देख लो चेहरा, ये है भाव्या लाल, ठीक है। अगेन इनका नासा से जुड़ा हुआ है ये संबंध, नासा से जुड़े हुए दो बंदियां आपको मैं बता ही चुका था, ठीक है। स्वाति मोहन आपने देख लिया था और कैथरीन साहब को देख लिया था। कैथरीन नाम की स्पेसशिप गई हुई थी नासा की, वो उनकी मैथमेटिशियन थी तो छोड़ा गया है, सप्लाई स्पेसशिप है वो। और जो थी अपनी मिशन, उनका जो मिशन था मंगल के लिए परसिवरेंस, वो क्या काम कर रहा था भैया, वो उसकी हेड कौन थी, वो स्वाति मोहन थी। अभी ये कौन है, भाव्या लाल। स्वाति मोहन को देख लिया था अपन ने, भाव्या लाल भी इंडियन अमेरिकन है और इनको जो है अभी बना दिया गया है नासा का acting chief of staff. Acting का मतलब होता है कार्यकारी, कार्यकारी मुख्य अधिकारी, कार्यकारी मुख्य अधिकारी बनाया गया है भाव्या लाल को, याद रखिएगा, है ना। स्वाति मोहन क्या है, वो मंगल मिशन की जो है आपके आ, उन्होंने हेड किया था उसको, क्लियर है, उन्होंने उसे हेड किया था। चलिए भैया अब ये देखिए यहां पर जिस तरह से मैंने आपको बताया था table tennis federation of India, याद है दुष्यंत चौटाला साहब और आ, मनिका बत्रा, वो वहां पर से, तो कंफ्यूज मत होइएगा कौन किससे जुड़ा हुआ है। और अभी मैं बात करूंगा आपसे बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया, तो इसके अध्यक्ष कौन है, इसके हैं अजय सिंह। दुष्यंत चौटाला टीटीएफआई और अजय सिंह आपके boxing federation of India, Bhavya Lal acting chief of staff. चलो बहुत बढ़िया भाई। एंडी जैसी, ये तो नाम याद रख लो, अमेजन जिसका मैंने आपसे कहा थोड़ी देर पहले, अमेजन के कौन, जेफ बेजोस को आप जानते हो, ये सीईओ थे, अब ये हट चुके हैं, अब ये हट रहे हैं, अब एंडी जैसी सीईओ बनेंगे। अमेजन के मालिक अब कौन हो जाएंगे, एंडी जैसी हो जाएंगे सीईओ, है ना, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बन जाएंगे ये। और जेफ बेजोस कहां चले जाएंगे, संन्यास लेंगे? नहीं, ये बन जाएंगे एग्जीक्यूटिव चेयरमैन, है ना, एग्जीक्यूटिव चेयरमैन बन जाएंगे, लेकिन सीईओ की पदवी वो छोड़ देंगे। अब ये सीईओ की पदवी चली जाएगी एंडी जैसी के बाद, ठीक है। और अमेजन का हेडक्वार्टर कहां पर है देख लो जरा, वॉशिंगटन डीसी, जो कि यूएसए की राजधानी है, वहीं पर इसका हेडक्वार्टर भी है यूएसए में। बहुत बढ़िया साहब। भाई ये रहे एस एन सुब्रमण्यम, ये बंदा एक बहुत तगड़ा इंजीनियर है, बहुत तगड़ा इंजीनियर है। आप सभी का सपना होता होगा कंस्ट्रक्शन कंपनी एल एन टी, आपने सुने होंगे एल एन टी के ट्रक भी चलते हैं, उनकी कंस्ट्रक्शन कंपनी भी है, उसमें काम करने का। ये उसके एमडी और सीईओ हैं, ये बहुत तगड़े इंजीनियर हैं। आज अगर आप एल एन टी कंपनी का, कंस्ट्रक्शन कंपनी का नाम सुनते हैं तो वो सिर्फ और सिर्फ इस इंजीनियर की वजह से है, इन्होंने ही इतना बनाया है। तो कैसे बनाया इतना अच्छा? सेफ्टी, सेफ्टी मेजर्स का सबसे ज्यादा ध्यान रखते हैं ये कि कहीं पर भी हादसा ना होने पाए, कोई भी चीज। कंस्ट्रक्शन कंपनी को भी इतना अच्छे से अपने चलाया हुआ है कि कोशिश करते हैं कि एक लेबर घायल ना हो जाए। इस बात पे बहुत पैनी नजर रखने वाले ये एमडी और सीईओ एल एन टी के। अब इनको बनाया गया है चेयरमैन नेशनल सेफ्टी काउंसिल का। सेफ्टी पे ध्यान रखा, भाई इंजीनियर का सबसे पहला काम ही क्या है, कोई भी चीज इजाद तो करूं लेकिन सेफ्टी 100% रखने की कोशिश करूं, ये काम उन्होंने किया है, इसीलिए उन्हें चेयर बना दिया गया नेशनल सेफ्टी काउंसिल का। ठीक है, बहुत बढ़िया। तो बस इसके अलावा कुछ नहीं कहना इनसे। चलिए भैया आगे चलते हैं। और ये कुछ है अपॉइंटमेंट देख लो, इनमें से सबसे इंपॉर्टेंट ये वाला है। ये वाला तो नहीं भी पढ़ोगे तो जाने दोगे, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ये एगन एक लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है, है ना। हालांकि मैं इसको रखना नहीं चाह रहा था, फिर भी मैंने रख दिया है क्योंकि एक इंडियन है, तो इसलिए। सतीश्वर बालाकृष्णन है ना, ये एगॉन लाइफ के लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है, बीमा वाली कंपनी है, तो उसके एमडी सीईओ बनाए। बस एक बार सुन लो, रटने की जरूरत नहीं। सतीश्वर बालाकृष्णन, ये इनको याद रखो क्योंकि ये बंदा टाटा मोटर्स का है। टाटा मोटर्स बड़ी चीज है, एगन लाइफ बड़ी चीज नहीं है, ठीक है। तो टाटा मोटर्स ने मार्क लिस्टोसेला, ये नाम है इनका, लिस्टोसेला, पर खुद कैसे बोलता है भाई मेरे को तो नहीं पता, लेकिन हम तो बोल पा रहे हैं मार्क लिस्टोसेला, तुम लोग बोल पा रहे हो मार्क लिस्टोसेला, ठीक है। ये सीईओ बने हैं, एमडी बने हैं किसके, टाटा मोटर्स के, सबको पता ही है। तो याद रखो L and T company, Tata Motors, ये बड़ी कंपनियां हैं, इनके सीईओ आपको याद रखने हैं। अमेजन बड़ी कंपनी है भैया। एक और इंसान को आपको दिखा रहा हूं, अब इस बार इटली चलेंगे। अभी अपन इंडिया के आसपास इधर थे, है ना, उसके इस तरफ देख रहे थे, अब इंडिया से ऊपर की तरफ चले जाएंगे। ये दिख रहा है इटली, है ना, ये यहाँ पर इटली, ये रहा, ये रहा, ये रहा। इटली से ऊपर यहाँ पर देखो जरा, ये सब आपको दिखेगा, स्विट्जरलैंड है, ये म्यूनिख, ये जर्मनी पूरा इतना पड़ेगा, ये फ्रांस है, ये इधर पे सब कुछ दिख रहा होगा आपको, नहीं दिख रहा है क्या? दिख रहा है ना, स्लोवेनिया, ऑस्ट्रिया, ये ऑस्ट्रिया पड़ रहा है। तो ये रहा इटली, इटली का छोटा सा टापू, ठीक। ये मेडिटेरेनियन सी होगा यहाँ पर, आप समझ पा रहे होंगे बहुत अच्छे से, शाबाश। तो होना क्या है, तो अभी हम बात कर रहे हैं इटली की, जहां पर रोम आता है, रोम उसकी राजधानी है। तो उसके प्रधानमंत्री चुने गए हैं मारियो ड्रैगी। मारियो ड्रैगी याद रख लो, कंफ्यूज नहीं होना। थोड़ी देर पहले वो तीन अजीब से नाम मैंने बोले थे वियतनाम के लिए आपको, है ना, हनोई वहां की राजधानी थी, इटली की रोम है। तो इन्हें क्या किया भैया, अभी इटली के प्रधानमंत्री थे ग्यूसेप कोंटे, ग्यूसेप कोंटे, अब ये हट गए हैं और अब बन गए हैं मारियो ड्रेगी, ठीक है, बस इतना याद रखिए। और वहां पे राष्ट्रपति भी होते हैं, तो जिनका नाम है सर्जिया माटारेला, मटारेला, मठा वठा मत करने लगना, मटारेला नाम है उनका, ठीक है। तो इनने प्रधान, प्रधानमंत्री बन गए, इतना ध्यान रखो। ये रहा इटली, आपको दिख रहा होगा। चलिए भैया दो बंदों को और देख लो, ठीक है भाई। एक तो ये, ये सोचो ये इंडियन है भैया, पुलीगुरु गुरु, पुलीगुरु वेंकटा संजय कुमार, ये बन गए हैं मणिपुर के चीफ जस्टिस। हाई कोर्ट है मणिपुर में, तो मणिपुर के चीफ जस्टिस ये बन चुके हैं भैया, ठीक। ये बात को आपको ध्यान रखना है। मणिपुर के कौन है सीएम? वहां पे सीएम है एन बीरेन सिंह। एन का मतलब यहां पे नोंगथोम्बन, नोंगथोम्बम बीरेन सिंह, ठीक है। तो एन बीरेन सिंह कहता हूं शॉर्ट में। एन बीरेन सिंह वहां के मुख्यमंत्री हैं और वहां के गवर्नर हैं नजमा हेपतुल्ला। तो बनी बात है, अगर ये चीफ जस्टिस है तो इन्हें अपॉइंट कौन करेगा? तो याद रखिए ये जो है गवर्नर हेपतुल्ला ने इनको अपॉइंट किया हुआ है। समझ गए आप मेरी बात, है ना, बहुत बढ़िया, ठीक है। और, और कुछ बचा ही नहीं भाई, और कुछ नहीं बचा। और इम्फाल मणिपुर की राजधानी है, तो तीनों नाम आपको दिख रहे हैं। इम्फाल की, सॉरी, मणिपुर की राजधानी इम्फाल, एन बीरेन सिंह मुख्यमंत्री और नजमा हेपतुल्ला वहां की गवर्नर। और उनके जो हाई कोर्ट है मणिपुर के, उसके चीफ जस्टिस कौन है? है पुलीगोरू वेंकटा संजय कुमार।
नीचे अजय माथुर साहब दिख रहे होंगे आपको, ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट हो गया क्योंकि ये इंटरनेशनल सोलर अलायंस, ठीक है दोस्तों, इंटरनेशनल सोलर अलायंस जो है ये 2030 तक जो है या 2050 तक जो है ये चल रहे हैं कि हम सबसे ज्यादा एनर्जी बना लें सोलर से, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट संस्था है। और आप यकीन नहीं मानोगे इंटरनेशनल सोलर अलायंस है लेकिन इसका हेडक्वार्टर इंडिया में है, इंडिया में, इंडिया में वो भी हरियाणा के गुरुग्राम में इसका हेडक्वार्टर पड़ता है। इसमें अब तक 73 कंट्री जुड़ चुकी हैं इंटरनेशनल सोलर अलायंस में। और इसके अभी जो चीफ थे, इसके ऊपर जो थे वो उपेंद्र त्रिपाठी थे। अब उपेंद्र त्रिपाठी की जगह कौन होंगे? अजय माथुर साहब होंगे। समझ में आ रही मेरी बात, है ना, याद रखिएगा। अभी ये जो अजय माथुर थे ये कहां पर काम कर रहे थे? ये काम कर रहे थे टेरी में। टेरी मतलब क्या है? ये उसके डायरेक्टर थे, डायरेक्टर जनरल थे, डीजी थे, the energy and resources institute. देख रहे हो, एनर्जी के ऊपर काम करने वाले बंदे हैं अजय माथुर, उपेंद्र त्रिपाठी। तो अब ये बन रहे हैं, तो टेरी के डायरेक्टर थे अभी, अब ये बन जाएंगे किसके? आपके international solar alliance. International solar alliance के बारे में कुछ जान लीजिए। 2015 में ये बनी थी ये संस्था, ठीक है। हेडक्वार्टर इसका गुरुग्राम हरियाणा, हरियाणा में आता है ये, ठीक है। एम इनका ये है कि 2030 तक हम कैसे करें कि वन ट्रिलियन डॉलर तक का इन्वेस्टमेंट कर दे इस प्रोजेक्ट में, ठीक है, सोलर प्रोजेक्ट में। बस इतना, 73 कंट्रीज इसमें आती है, बस इतना याद रखिए काफी है भाई। एक और बंदे को देख लो, नाम देख के तुम घबरा जाओगे, इराकली गरीबा शबीली, ठीक है, नचनिया नहीं है, इराकली गरीबा शवीली ने जॉर्जिया के प्रधानमंत्री, ये जॉर्जिया के प्रधानमंत्री साहब, ठीक है। अब जॉर्जिया कहां आता है, तो जॉर्जिया भी आपको दिखाता हूं, ये दिख रहा है जॉर्जिया, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ठीक, ये टर्की, देखो ये जॉर्जिया, इधर ब्लैक सी पड़ता है, ठीक है, आपको दिख ही रहा होगा, है ना। ये ग्रीस दिख रहा है, ये ग्रीस उधर पड़ जाएगा, ये उधर, ये पूरी भूमध्य रेखा, ये, मतलब मेडिटेरेनियन सी, ठीक है, ये भूमध्य सागर, यहीं पे तो इटली है, थोड़ा सा इधर जाओगे तो इधर इटली मिलेगा, तो इटली में आपने देख लिया थोड़ी देर पहले मैंने आपको पढ़ाया था, ठीक है, गार्गी साहब को, गौर्गी साहब को, उनको याद रखना, ठीक है। तो इटली, फिर थोड़ा सा इधर आए तो ये भूमध्य सागर पूरा, ठीक है, फिर ये टर्की को पार करोगे तो इधर ब्लैक सागर, ब्लैक सी मिल जाएगा, और इधर पे आपको कैस्पियन सी मिल जाएगा। ये दुनिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है, नाम में सी आता है सागर, लेकिन है सागर नहीं है वो झील, ठीक है। तो इधर झील ये वाली आ गई, तो ये रहा जॉर्जिया बीच में, अजरबैजान, टर्की, सीरिया, लेबनान, फिर बीच में ये पूरा आ जाएगा तुर्कमेनिस्तान, उज्बेकिस्तान, अफगानिस्तान, ये यहां पर आ गया, फिर इधर से इंडिया निकल जाएगा, तो इंडिया इधर है और ये जॉर्जिया है। तो जॉर्जिया के प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री है ना, हाँ, शपथ ले लिए इराकली गरीबा शवीली, ठीक है साहब। जॉर्जिया, जॉर्जिया की राजधानी है तबलीसी, तिब्लिसी। ले लोगे बात, अब क्या चाहिए आपको? तो 31 वर्ष की आयु में ये प्रधानमंत्री पद को संभालने वाले सबसे युवा व्यक्ति है। देखिए भैया, इकतीस, सिर्फ तीस इकतीस साल की उम्र है और ये बन चुके हैं प्रधानमंत्री, ठीक है। और सबसे बड़ी बात देखो, किम जोंग उन इस दुनिया के सबसे खतरनाक लीडरों में से एक, मालूम है ना, नॉर्थ कोरिया का लीडर किम जोंग उन, ठीक है। तो वो बंदा अब तक का सबसे कम उम्र का है, अभी भी सबसे कम उम्र का है, दूसरे नंबर पर आ गए हैं ये इराकली गरीबा शवीली, ठीक है, ये दूसरे नंबर पे है, ठीक, बहुत बढ़िया, याद रखिए, है ना। तो किम जोंग उन के बाद इनका नंबर आता है। भाई हमारे जो नितिन गडकरी जी हैं, यूनियन ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर, गाड़ी वाड़ी सब देखने वाले है ना, ट्रांसपोर्ट, इन्होंने वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट सामने रखी स्टेज पर और उसका नाम था ट्रैफिक क्रैश इंजरीज, कि ट्रैफिक से मरने वाले यानी डिसेबिलिटीज होने वाले और इसका बर्डन इंडिया पर कैसा है सोसाइटी पर। तो ये रिपोर्ट का नाम है, जारी किया है वर्ल्ड बैंक ने। दिखा रहे थे नितिन गडकरी, क्या बताना चाह रहे थे? यही बताना चाह रहे थे कितनी इंजरीज होती हैं। आप यकीन नहीं मानोगे इसमें डेटा क्या लिखा था। पूरी दुनिया का जितनी गाड़ियां दुनिया में चलती हैं, पूरी दुनिया की जितनी गाड़ियां हैं उनमें से सिर्फ एक परसेंट गाड़ियां भारत में चलती हैं। पूरी दुनिया में जितनी गाड़ियां हैं उसका एक परसेंट ही भारत में है। लेकिन आप यकीन नहीं मानोगे उस एक परसेंट गाड़ियों में से जो एक्सीडेंट होते हैं वो पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा परसेंट हमारे पास है। पूरी दुनिया का गाड़ियों में एक प्रतिशत गाड़ियां चलती हैं, लेकिन एक्सीडेंट के मामले में ग्यारह प्रतिशत है, जो सबसे हाईएस्ट है, सबसे हाईएस्ट। आप देख रहे हो तो यही वो बता रहे थे कि किस तरह से हम काम करते हैं। सबसे ज्यादा फेटेलिटीज मतलब होता है मौतें यहीं पे हो रही हैं भैया, और वो अठारह से पैंतालीस साल के बीच में हो रही हैं। देख लीजिए एक परसेंट की गाड़ियां, लेकिन डेथ ग्यारह परसेंट पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा। बहुत बढ़िया भैया। अब आती है बैंकिंग और फाइनेंस की बारी, तो मतलब समझ गए होंगे आरबीआई से जुड़ा हुआ है। देखो भैया, आप सभी को मालूम है जो हमारा बीमा सेक्टर है, इंश्योरेंस सेक्टर है, उसमें जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट मतलब देखो इसका मतलब ये होता है कि जैसे मान लो एक कंपनी है, उसमें कुछ हिस्सेदारी मैं हिस्सेदारी मैं रखूंगा और कुछ हिस्सेदारी मैं बेचूंगा, है ना, किसी और को सौंपूंगा, तो प्राइवेट और सरकार दोनों मिलकर ही करते हैं। तो एफडीआई का मतलब होता है कि अब ये जो एफडीआई है इसमें मैं फॉरेनर्स को बुला रहा हूं कि वो हिस्सा ले लें। तो अभी तक जो बीमा कंपनी थी उसमें फॉरेनर्स जो खरीद सकते थे उस कंपनी में से जो शेयर्स खरीद सकते थे या जितना मालिक वो बन सकते थे वो सिर्फ उनचास परसेंट था, है ना, सिर्फ उनचास परसेंट था। अभी सरकार ने उनचास परसेंट से उनकी हिस्सेदारी ज्यादा कर दी है और वो कर दी चौहत्तर परसेंट। अब वो ज्यादा मालिक हो गए, तो क्या हम रिस्क में पड़ गए? नहीं। इसमें साफ साफ कहा गया है कि भैया इसमें जो है पचास प्रतिशत जो निदेशक होंगे वो भारतीय होंगे, है ना, प्रमुख प्रबंधन जो है वो सब कुछ यही व्यक्ति निवासी भारतीय होंगे। ये देखो अधिकांश, यानी कि जो भी बोर्ड होगा अधिकांश निदेशक और प्रमुख प्रबंधन व्यक्ति निवासी भारतीय होंगे, मतलब होंगे तो भारतीय ही, ठीक है। खरीद लो आप, लेकिन आपको निदेशक किसको बनाना पड़ेगा? भारतीयों को बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो बस इतना याद रखिए कि एफडीआई में कितना बढ़ा दिया गया है बीमा में, सरकार की एफडीआई कितना बढ़ा दिया गया बीमा क्षेत्र में, तो उनचास से बढ़ा करके चौहत्तर कर दिया गया। अगला है दोस्तों, देखो भाई आरबीआई के पास तीन अम्बुड्समैन होते हैं। अम्बुड्समैन का मतलब क्या होता है? लोकपाल। लोकपाल का मतलब क्या? शिकायत करता, जिसके पास आप शिकायत लेकर के जाते हो। तो आरबीआई के पास बैंकिंग अम्बुड्समैन तीन तरह के होते हैं, तीन तरह के लोकपाल होते हैं। एक होता है बैंकिंग लोकपाल, एक होता है एनबीएफसी लोकपाल और एक होता है डिजिटल ट्रांजैक्शन लोकपाल। ये तीन तरह के लोकपाल है, इनके पास शिकायत कौन कौन सी जाएगी। मान लो कि आपके पास एटीएम या डेबिट कार्ड या इलेक्ट्रॉनिक बैंकिंग से जुड़ी कोई कंप्लेंट है, एटीएम या डेबिट कार्ड से जुड़ी कंप्लेंट है, तो आपको जिस लोकपाल के पास शिकायत करनी है वो बैंकिंग लोकपाल होगा।
मान लो कि आपके पास ऐसा लोन एग्रीमेंट या आपको लगता है कि कोई बिना नोटिस के आपके पास कंप्लेंट आ गई है, या आपको लगता है कि ट्रांसपेरेंसी जो है वो नहीं बरती गई है, तो आप जिस लोकपाल के पास जाएंगे वो एनबीएफसी होगा, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल वाला होगा, ठीक है। और ये तीसरा जो है, मान लो कि आपके फंड ट्रांसफर में कोई दिक्कत आ गई है, फंड के ट्रांसफर में, बहुत ध्यान सुनिए, एटीएम की दिक्कत अलग होगी, आपकी ट्रांसपेरेंसी की दिक्कत अलग होगी, और फंड के ट्रांसफर में कोई दिक्कत होगी तो वो अलग होगी, तब आपको जाना पड़ेगा डिजिटल ट्रांजैक्शन। बस इतना याद रखिए कि एम्बुड्समैन यानी कि लोकपाल होता है, तीन तरह के लोकपाल बैंकिंग सेक्टर में देखने को मिलते हैं। भाई अगला है, आरबीआई ने सहकारी बैंकों, सहकारी मतलब होता है कोऑपरेटिव बैंक। कोऑपरेटिव बैंक कैसे होते हैं भैया? ये कुछ लोगों को मिला करके बनाए गए होते हैं, ठीक है। जैसे मान लो कि मैं और मेरे दोस्त मिलकर के पैसे इकट्ठा करें और उस पैसे को हम किसी को लोन पर दें, किसी को मदद करने के लिए दें, तो इसे कहते हैं सहकारी बैंक, ठीक है। तो मतलब कुछ ग्रुप मिलकर के बनाते हैं, तो ऐसे बहुत सारे ग्रुप बने हुए हैं, तो उन्हीं को सहकारी बैंक कहते हैं। अब इसको क्या है कि सहकारी बैंक में क्या है ना, जब ऐसे कुछ लोग मिलकर बनाते हैं तो कईयों को लगता है अरे नहीं यार ये वो मतलब मन मुटाव आ जाता है, तो इसको सुदृढ़ करने के लिए, इसको मजबूत करने के लिए, सिस्टम को मजबूत करने के लिए आरबीआई ने जो है आ, कमेटी बना दी आठ लोगों की, और उसके चेयरमैन बना दिए गए हैं हमारे डेप्यूटी आरबीआई गवर्नर ना, जो उप राज्य राज्यपाल है, राज्यपाल कह रहा हूं, जो उप गवर्नर है हमारे, ठीक है, डेप्यूटी गवर्नर हैं आरबीआई के, वो हैं एन एस विश्वनाथन। इनकी अध्यक्षता में इनके साथ सात बंदे और जोड़ दिए गए हैं, उन सातों के नाम लिखे हुए हैं, हर्ष कुमार। तो ये सब क्या करेंगे, ये कैसे कैसे उसको प्लान किया जा सकता है, कैसे एक रोड मैप तैयार करेंगे कि ये जो कोऑपरेटिव जो लोग बैंक बनाते हैं या पैसे जोड़ करके लोगों को लोन में देते हैं, ये कोऑपरेटिव बैंक कहलाते हैं, ठीक है। जैसे कि आपने देखा होगा पुलिस का कोऑपरेटिव बैंक है, तो पुलिस का कोऑपरेटिव बैंक का मतलब सारे पुलिस वाले मिले, उनने अपनी सैलरी में से कुछ कुछ हिस्सा जो है उसमें डाला, तो आपने देखा भी होगा, अगर आपके पापा पुलिस वाले होंगे तो आप देखो जाएंगे वो पुलिस कोऑपरेटिव सोसाइटी में पैसा जमा करेंगे, है ना, उस तरह से आपको मालूम चल जाएगी चीजें कैसे करती है। तो वो पुलिस वाले जोड़ रहे हैं, रख रहे हैं, फिर उसी को उठा करके अपने दूसरे पुलिस वालों की मदद करते रहते हैं या अपनी खुद की मदद भी करते हैं, हाँ जरूरत पड़ेगी तो ऐसा होगा काम। चलिए बहुत बढ़िया भैया, ये रहा अमेजन, मैंने आपको बता ही दिया था। अमेजन ने आत्मनिर्भर बनाने के लिए भारत को क्या अनाउंस किया, फर्स्ट डिवाइस मैन्युफैक्चरिंग लाइन, ठीक है, याद है ना, पीएलआई प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, ताकि हम मजबूत होते हैं। तो अमेजन ने भी जो लॉन्च कर दिया, और ये क्या बनाएंगे अभी यहाँ पे, पहला स्टेशन क्या बना रहे हैं, फायर टीवी स्टिक, ठीक है, वही डोंगल की तरह होता है जो अपन लगा लेते हैं यहाँ पर, है ना, वो डोंगल की तरह ही होता है। समझ रहे हो आप मेरी बात, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो ये इन्होंने शुरू कर दिया भैया। अगला है government to amend two legislation to private four. देखिए आसान भाषा में समझ जाइए कि गवर्नमेंट ने चार बैंकों को प्राइवेट करने की के लिए जो है जारी कर दिया है। चार बैंक कौन से प्राइवेट होने वाले हैं उनके नाम बस आपको याद होने चाहिए, बाकी वो क्या कर रहे हैं उससे आपको लेना देना नहीं। कौन से है वो, एक है बैंक ऑफ महाराष्ट्र, एक है बैंक ऑफ इंडिया, एक है सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, एक बैंक ऑफ इंडिया, एक central bank of India. Bank of India के आगे बस सेंट्रल और लगा लेना, तो bank of India, central bank of India, bank of Maharashtra और इंडियन ओवरसीज बैंक, ये चार बैंक हैं जिनको प्राइवेट करने की कोशिश की जाएगी, ठीक है। चलिए भैया अगला है भारतीय रिजर्व बैंक के नियामक। देखो अभी क्या होता था कि हर राज्य का हर राज्य का बैंकर कौन होता है आपको पता है? जैसे बैंकर मतलब क्या कि लेन देन होगा इतना इतना कौन ध्यान देगा ये, तो ये कौन होते हैं? हर राज्य के बैंकर कौन होते हैं? आरबीआई होता है, ठीक है, हर राज्य का बैंकर आरबीआई होता है। लेकिन इसमें एक राज्य अभी तक शामिल नहीं था, और वो कौन सा था? वो था सिक्किम। अब सिक्किम भी इसमें शामिल हो गया है, यानी कि सिक्किम का यानी कि bank of state bank of जो सिक्किम है, अब इसको भी आरबीआई ने अपने उसमें ले लिया है, नियामक दायरे में ले लिया है उसको, समझ गया? मतलब वो करेंगे, सब काम वही रहेंगे, इनका स्वामित्व ढांचा सब कुछ वही रहेगा, बस अब वो उनके निगरानी में आ गया है, बस इतनी सी बात है। मतलब अब वो देखेंगे, जैसे बाकी सब जुड़े हुए हैं ना, बस वैसे ये भी जुड़ गए। तो सिक्किम वाला अभी भी आया है, आपको ये ध्यान रखना है, क्लियर है। और सीबीआई ये इसके जो अध्यक्ष हैं वो दल बहादुर गुरुंग जी हैं। चलिए ठीक है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। और ये तो मैंने बता ही दिया था आपको, चाइना भैया 2020 में भारत का शीर्ष व्यापार भागीदार रहा है, समझ गए? इतना कोरोना वोरोना होने के बाद भी क्यों हुआ है? क्योंकि हम हैं आयातित मशीनरी पर निर्भर, मालूम है ना, आयात बहुत करना है हमको, सब कुछ आयात करना चाहते हैं हम, इस तरह से काम करता है, ठीक है। और दूसरे नंबर पर अमेरिका और यूएसए, याद है ना, इसीलिए तो प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव शुरू किया गया है, ठीक है। तो ये रहा भैया, ये देखो प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव। तो अभी कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है कि भैया आईटी हार्डवेयर के सामान भी आप यहीं पे बनाइए, और फिर इन्होंने मंजूरी दे दी फार्मास्यूटिकल के सामान भी यहीं पे बनाइए, फार्मास्यूटिकल मतलब दवाइयां, और दिख रहा है कंप्यूटर लैपटॉप, ये सब यहीं बनाओ। और इस तरह से टेलीकॉम को भी दे दिया गया है कि टेलीकॉम के सामान भी यहीं पे बनाइए, और इसलिए अमेजन ने अपनी पहली लाइन शुरू कर दी है। भाई अब बात करते कुछ एग्रीमेंट की फटाफट से। दोस्तों प्रकाश जावड़ेकर ने जो 2021 जो साल था उसको ईयर ऑफ एनवायरनमेंट बनाने घोषित किया है, है ना, कि हम इसे एनवायरनमेंट ईयर ऑफ एनवायरनमेंट के रूप में मनाएंगे। तो ये किस देश के साथ मिलकर के किया उन्होंने? ये उन्होंने फ्रेंच फ्रांस के साथ मिलकर के किया, फ्रांस जिसकी राजधानी पेरिस है, ठीक है। इमैनुअल मैक्रॉन वहां के आपके प्रधानमंत्री हैं, ठीक है। समझ में आ रही है मेरी बात? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया साहब, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। और कुछ नहीं याद रखना, बस याद रखिए ईयर ऑफ एनवायरनमेंट घोषित किया 2021 को प्रकाश जावड़ेकर, जो कि हमारे एनवायरनमेंट मिनिस्टर हैं, ठीक है। और किस देश के साथ ये काम किया उन्होंने? फ्रांस के साथ मिलकर के किया है। भाई अगला है, आपको दिख रहा होगा मॉरिशस। मॉरिशस कहां था दोस्तों? अभी हम इंडिया के इस तरफ थे, एक बार इंडिया के उस तरफ गए, ऊपर की तरफ देख लिया था, वहां पहुंचे थे जब अपन टर्की, जॉर्जिया, फिर उधर इटली महासागर, ठीक है। अभी फिर अपन इधर गए थे, ठीक है। अब अपन इधर आ रहे हैं अफ्रीका की तरफ, नीचे की तरफ। ये हिंद महासागर है, इंडियन ओशन, ये पूरा अफ्रीकन कंट्री आपको दिख रहा होगा, ये इंडिया दिख रहा है आपको, ठीक है। यहाँ पे दिख रहा है आपको ये सारी साउथ अफ्रीका, एबी डिविलियर्स की कंट्री, एबी डिविलियर्स यहीं से आते हैं, ठीक है। ये देखो सबसे नीचे पड़े हुए, तो South Africa, Mozambique, Tanzania, Kenya, Somali, और इसी के मोजाम्बिक के बगल में मेडागास्कर, और मेडागास्कर के बगल में मॉरिशस, छोटा सा टापू। मॉरिशस पहला अफ्रीकन कंट्री जिसके हमने साथ जिसके साथ हमने ट्रेड एग्रीमेंट किया है, ठीक है, पहली अफ्रीकन कंट्री। इसमें सिर्फ इतना ही खास था कि first trade agreement to be designed by the Indian India with an African country, किसी भी अफ्रीकन कंट्री के साथ ये पहला ट्रेड एग्रीमेंट है, तो वो पहली अफ्रीकन कंट्री कौन सी है, याद रखिए मॉरिशस। वो आपको ऑप्शन दे देंगे इनमें से कुछ भी, तो आपको लगेगा कि हमने ये भी तो सुने ये भी सुने, तो याद रखना है अभी तक कुछ भी नहीं सुना है आपने ट्रेड के मामले में। ये पहला ट्रेड जो किसी अफ्रीकन कंट्री के साथ हुआ है, और कौन से अफ्रीकन कंट्री के साथ हुआ है, मॉरिशस के साथ हुआ है। बहुत बढ़िया, ठीक है, चलो आगे चलते हैं दोस्तों। भाई इतना ही था उसमें फरवरी में। अब नेशनल अफेयर्स है, बहुत ध्यान से सुनिएगा national affairs. Dada Saheb Phalke international पुरस्कार मिला अभी बटा था 2021 में। जिस हीरो को मिला है वो अक्षय कुमार है, है ना, अभिनेता मेल में अक्षय कुमार को मिला ये दादा साहेब फाल्के पुरस्कार। किस फिल्म के लिए? लक्ष्मी फिल्म के लिए, वही वाला। और ये सर्वश्रेष्ठ अभिनेता महिला वाला ये मिला है दीपिका पादुकोण को छपाक मूवी, वो एसिड अटैक वाली मूवी, आप समझ गए होंगे इस बात को, ठीक है। और क्रिटिक्स में एक अभिनेता का नाम याद रखिए बस, ये स्वर्गीय सुशांत सिंह राजपूत है, दिल बेचारा के लिए क्रिटिक्स का सर्वश्रेष्ठ अभिनेता उनको चुना गया है। क्रिटिक्स है ना, मतलब समाज को समझा देने वाली मूवी को क्रिटिक्स कहते हैं, समझाने के ऊपर रहता है। बेस्ट फिल्म जो बनी वो थी तानाजी, अजय देवगन, वो काजोल वाले, ठीक, वो उनको मिला है ये, ठीक भाई। और दूसरा है भैया ये इंटरनेशनल बेस्ट इंटरनेशनल फिल्म किसको मिला है, फीचर फिल्म किसको मिला है, ये मिला है पैरासाइट को। और पैरासाइट दोस्तों बिल्कुल याद रखो, इसको अभी अभी जब ये पैरासाइट बनी, ये पहले तो मूवी कौन सी है, नॉन इंग्लिश मूवी है, पहली नॉन इंग्लिश मूवी। तो नॉन इंग्लिश है तो कहां की होगी, साउथ कोरिया की मूवी है। समझ में आ रही है मेरी बात? साउथ कोरिया की ये मूवी है पैरासाइट, इसको चार ऑस्कर अवार्ड मिले हैं और बेस्ट फिल्म का अवार्ड ऑस्कर से भी मिला है इन्हें, और यहां से भी हम दे ही रहे हैं बेस्ट फीचर फिल्म का, बेस्ट फीचर फिल्म का वहां से भी मिला हुआ है। और आप देख रहे हो स्कैम 1992, स्कैम 1992 ये क्या है दोस्तों, स्कैम 1992 ये है भैया वही हर्षद मेहता, बहुत बड़े स्कैमर, तो उनकी वेब सीरीज जो थी उसको बेस्ट वेब सीरीज का दादा साहेब फाल्के पुरस्कार मिला हुआ है। तो याद रखिएगा किसको क्या क्या मिला दादा साहेब फाल्के पुरस्कार, पूछ लेंगे आप, अक्षय कुमार को जरूर पूछेंगे, सुशांत सिंह राजपूत पे आपको नजर रखनी है, पैरासाइट पे भी नजर रखनी है, चार ऑस्कर अवार्ड जीत चुकी मूवी। भैया स्मृति ईरानी ने आठवें भारत अंतरराष्ट्रीय रेशम मेला, इसमें अगर ये मेला आप याद भी नहीं रखेंगे ना तो भी आप ये याद रख लीजिए बस कि भारत रेशम का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक, रेशम के हम दूसरे सबसे बड़े उत्पादक हैं, ठीक है। और कुछ भी नहीं है, है ना। भारतीय रेशम निर्यात मेला परिषद, हम क्या कर रहे हैं कि इतना हम दूसरे उत्पादक हैं, अगर दूसरे बड़े हैं तो हम क्या करेंगे, भेजेंगे। इसीलिए याद रखना है क्योंकि हम यहाँ पे आयात की बात नहीं कर रहे हैं, अब हम निर्यात, तो हमारे पास क्या क्या चीजें ज्यादा है तो हम भेज सकें, उस पर बात हो रही है, ठीक है। बहुत बढ़िया दोस्तों, बहुत बढ़िया, रेशम वेशम, ठीक। चलिए भैया बेंगलुरु में ही, बेंगलुरु कर्नाटक सबको पता है, वहां पर हुआ था एशिया का biggest aero show. Aero show मतलब हवाई जहाज की प्रदर्शनी होती है खूब सारी। आप ध्यान से देखिए, मैं जो इंपॉर्टेंट बताने बता, बात बताने वाला हूं, राजनाथ सिंह ने इसको इनॉग्रेट किया, एरो शो, हवाई जहाज पूरी चल रही थी, ठीक है। ये तेरहवां हुआ है एडिशन, इसका मतलब यह है कि तेरह के तेरह और भी कहीं हुए होंगे, तो ताज्जुब की बात देखो कि तेरह के तेरह ही सारे के सारे हुए थे बेंगलुरु में। बात समझ में आ रही है, है ना, तेरह के तेरह हुए थे बेंगलुरु में, क्लियर होगी बात, है ना। और उन्नीस सौ छियानवे से हम इन्हें मनाए जा रहे हैं, उन्नीस सौ छियानवे से हम इन्हें मना रहे हैं, और, और कुछ नहीं है इसमें बात, ठीक है। और ये पहली बार हाइब्रिड मोड में जो है किया गया। तो फिजिकल हाइब्रिड मोड का मतलब क्या होता है, फिजिकल भी और वर्चुअल भी, यानी आप जाके भी देख सकते थे और टीवी पे भी देख सकते थे। तो अभी इससे पहले सिर्फ ऐसा नहीं होता था। क्लियर होगी बात, ये कोविड नाइनटीन पेंडेमिक के चलते। तो याद रखो बेंगलुरु में हुआ, तेरहवां एडिशन था, तेरह के तेरह वहीं हुए, अब तक और कहीं नहीं हुआ। समझ में आ रही मेरी बात? बहुत बढ़िया। चलिए भैया, भाई कर्नाटक में ही अभी अपन निकले नहीं है, बेंगलुरु तो आपने देख लिया, एरो शो वहां हुआ था, तेरहवां एडिशन हुआ था। कर्नाटक में ही अब बन रहा है फ्लावर के प्रोसेसिंग सेंटर। जो सड़े हुए फूल होते हैं उनको फेंकना पड़ता है, किसानों को नुकसान होता है क्योंकि फूल तो उन्होंने उगाए ही होते हैं, बिकते नहीं है तो फेंकने पड़ते हैं, तो इससे किसान बेचारे मायूस हो जाते हैं। तो अब क्या किया है कि उन्होंने जो सड़े हुए फूल थे उनको प्रोसेस करेंगे, उनको प्रोसेस करके कुछ बनाएंगे। तो क्या क्या बनाएंगे अपन, जैसे कि प्राकृतिक रंग फूल से, भाई हम फूलों के कागज बना सकते हैं, बच्चे खरीदते हैं उसको, ठीक है। हम अगरबत्ती बना सकते हैं, अगरबत्ती को इंग्लिश में क्या कहते हैं यहाँ पर, ये देखो इंसेंस स्टिक्स कहते हैं, इंसेंस स्टिक्स मतलब अगरबत्ती। तो मतलब हम इन सड़े हुए फूलों से ये सब बना सकते हैं। अगरबत्ती का देखा ना लेप होता है जो, वो काला काला सा, वो बना लोगे आप। तो इससे क्या होगा कि जो सड़े हुए फूल हैं, है ना, जो सड़े हुए फूल हैं वो आपके इस्तेमाल भी हो गए, कुछ नया भी बन गया, और उससे जो कमाई होगी उससे आप उन किसानों की मदद भी कर लोगे। बात समझ में आ रही है? बहुत बढ़िया, शाबाश। चलो अगला देख लो भैया। अब देखो यहाँ पे भाई उत्तराखंड ने पेड़ों के संरक्षण हेतु, अब उत्तराखंड में आ गए, अभी अपन फूड प्रोसेसिंग प्लांट कर रहे थे कर्नाटक में, अभी बात करेंगे अपन। और कर्नाटक में क्या होने वाला है दोस्तों, याद है ना, खेलो इंडिया, दो गेम जोड़ दिए गए हैं उसमें, योगासन और मलखम, सब याद रखिएगा। भाई उत्तराखंड में पेड़ों के संरक्षण के लिए, उत्तराखंड में आता है हिमालय, हिमालय के शिवालिक रेंज वहां पे आते हैं। हिमालय के जो शिवालिक रेंज है वो नैनीताल में पड़ते हैं, ये याद रखो, हिमालय के शिवालिक रेंज नैनीताल में पड़ते हैं। और ये जो शिवालिक रेंज है जो नैनीताल में पड़ता है, इसमें बहुत खूबसूरत खूबसूरत कई प्रजाति के दो सौ दस पेड़ पाए जाते हैं। तो इन दो सौ दस पेड़ को बचाने के लिए वहीं पर शिवालिक आर्बोरेटम बनाया जा रहा है, ठीक है, मतलब उनकी प्रदर्शनी लगाई जा रही है। यानी कि ये एक तरह समझ लो कि ये पहला वनस्पति उद्यान स्थापित हो रहा है। तो याद रखना ये पहला वनस्पति उद्यान है, तो कर्नाटक के फ्लावर प्रोसेसिंग यूनिट से मत परेशान हो जाना, ठीक है, ये अलग चीज है, समझ पा रहे हो आप मेरी बात, है ना। और इसमें संरक्षित पेड़ कौन कौन से आएंगे, कफाल, बुरुनश, तेजपात और संजीवनी। ये देखो संजीवनी बूटी, वही जो हनुमान जी लेकर के उड़ गए थे, क्या पता उत्तराखंड ही आए हो। चलो भाई दोस्तों अगला देख लो, PM Narendra Modi will inaugurate. अब देखिए सौ साल हो गए हैं चौरी चौरा कांड को, जो कि यूपी में हुआ था, आप सभी को पता ही है, ठीक है। और ये नहीं पता तो याद रखिए, यूपी के गोरखपुर, गोरखपुर की ही कॉन्स्टिट्यूएंसी से आते थे कौन, आपके योगी आदित्यनाथ, समझ गए ना, गोरखपुर से ही आते थे। तो चौरी चौरा कांड को सौ साल हो गए हैं और ये वही समय है। यहां से अब आप थोड़ा सा इतिहास में जाइए और ये पता रखिए कि महात्मा गांधी जी ने क्या किया था, जो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट था, असहयोग आंदोलन था, उसको रद्द कर दिया था, है ना, क्योंकि वो असहयोग आंदोलन कर रहे थे, लेकिन कुछ लोगों ने चौरी चौरा कांड में पुलिस स्टेशन को जला दिया था, आपको पता ही होगा। उसके सौ साल पूरे हो गए। तो आपको याद रखना है कि कौन से इंसिडेंट के सौ साल पूरे हुए, चौरी चौरा कांड के हुए। कहां हुआ था, गोरखपुर में हुआ था। दोस्तों यूपी की ही बात कर रहे थे गोरखपुर में, तो यूपी की एक और बात सुन लीजिए। अब यूपी में तीसरा इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनने जा रहा है।
अभी तक दो इंटरनेशनल एयरपोर्ट थे इनके पास, एक था आपका लखनऊ में चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट और एक था आपका वाराणसी में लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट। अभी यूपी को तीसरा मिल गया और वो मिला है कुशीनगर एयरपोर्ट, ठीक है। तो याद रखिए एयरपोर्ट अब कितने हो गए, इंटरनेशनल एयरपोर्ट कितने हो गए अब यूपी में, तीन हो गए। अभी नया नया बना है कुशीनगर, बहुत बढ़िया। अगला है दोस्तों, देखो ये जो आत्मनिर्भर वर्ड है ना, जो आप बार बार सुनते हो, इस आत्मनिर्भरता को Hindi word of the year 2020 घोषित किया गया है। इतनी बार रिपीट हुआ आत्मनिर्भरता Hindi word of the year. याद रखो भैया, ऑक्सफोर्ड ने घोषित किया है इसे Hindi word of the year, ठीक है। अंडमान और निकोबार दोस्तों ये कोरोना से मुक्त होने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश है, तो इसलिए याद रखिए, पूछ लिया जाए कौन सा पहला जो आजाद हुआ था तो वो अंडमान निकोबार था। आत्मनिर्भरता Hindi word of the year था। इंडिया का पहला एम्प्यूटी क्लिनिक, एम्प्यूटी का मतलब क्या होता है, अपंग। तो पहला अपंग क्लिनिक जो है वो बनने जा रहा है चंडीगढ़ में, ठीक है। चंडीगढ़ में ही मिलती है आपको ये PGIMER ये संस्था है ना, ये क्या है, पोस्ट ग्रेजुएट इंस्टीट्यूट है, है ना, मेडिकल एजुकेशन और रिसर्च के लिए। तो वो वहां पर एम्प्यूटी क्लिनिक बना रहे हैं, तो वहां पर सारी सारी की सारी सुविधा देना चाहते हैं एक छत के नीचे, बस इतना याद रखिए, ठीक है। तो पहली एम्प्यूटी क्लिनिक वहां पर बन रही है। आयशा अजीज का नाम याद रखिए। आयशा अजीज कौन है दोस्तों, ये है अब तक की सबसे यंगेस्ट फीमेल पायलट, ठीक है, सिर्फ 25 साल की है, इसलिए नाम याद रखो, पूछ लेंगे youngest female pilot of India कौन बनी है, तो वो आयशा अजीज बनी है, ठीक है। और ए आर रहमान को ये जो एनजीओ है अलर्ट नाम की एनजीओ, इसने उन्हें बीइंग आइकन अवार्ड दिया हुआ है, अलर्ट बीइंग आइकन अवार्ड, ठीक है। ये गुड समैरिटन है, समैरिटन मतलब ये होता है जो अपने जात धर्म इन सबको छोड़ करके दूसरों की मदद करता है, ठीक है, इसलिए उनको ये जो अलर्ट संस्था है, एनजीओ जो है, एनजीओ है, ये इन्होंने ये अवार्ड दिया। आयशा अजीज का नाम याद रखेंगे, बहुत बढ़िया दोस्तों। भाई फिर से आता है, आयशा अजीज से निकले यंगेस्ट फीमेल पायलट। अभी आती है अंजलि भारद्वाज, ये भी एनजीओ चलाती हैं। इनकी एनजीओ का नाम क्या है, सतर्क नागरिक संगठन, देख रहा है सतर्क, अवेयर, तो ये उस पर काम करती है, मतलब सतर्क कर रही है, इसका मतलब क्या, करप्शन से फ्री, तो इसीलिए इन्हें मिला हुआ है एंटी करप्शन अवार्ड। ये एंटी करप्शन अवार्ड, ये पहला एंटी करप्शन अवार्ड है, बिल्कुल नया नया बना अवार्ड है ये। ये किसने बनाया है, अभी अभी जो बाइडन बने हैं यूएस के प्रेसिडेंट, उनके एडमिनिस्ट्रेशन ने बनाया है, और उन्होंने पूरी दुनिया से 12 लोगों को ऐसे चुना है जो करप्शन फ्री चाहते हैं या करप्शन के खिलाफ लड़ते हैं, उनमें से उन्हें अंजलि भारद्वाज मिली। तो 12 लोगों में अंजलि भारद्वाज का नाम है, इन्हें भी अवार्ड दिया जाएगा, एंटी करप्शन अवार्ड मिल चुका है, दिया क्या जाएगा, मिल चुका है, समझ गए। इनकी संस्था का नाम याद रखिए, इनका नाम याद रखिए, इनका अवार्ड याद रखिए, जो बाइडन की, जो बाइडन ने दिया है। दोस्तों आईएमडी यानी कि इंडियन मेटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट, इसने दो काम किए हैं, दोनों याद रखिए, एक भोपाल में काम किया है और दूसरा बालासोर। बालासोर कहां आता है, उड़ीसा में, ठीक है। उड़ीसा के बालासोर में ये बना रहे हैं फर्स्ट थंडर स्टॉर्म रिसर्च, दिख रहा है ये बिजली आती है जो, इससे क्या होता है, जितनी भी ह्यूमन फैटेलिटीज, ह्यूमन की हत्याएं होती हैं और जो प्रॉपर्टी का लॉस होता है उसको कम किया जा सकेगा, टू मिनिमाइज। तो बेड है तो सोख लेगा, तो इधर उधर नहीं जाएगी, जब भी बिजली कहीं गिरने की होगी तो ये उसे अट्रैक्ट कर लेगा। तो ये वही है thunder storm research test bed, clear है। एक और चीज बनाने जा रहे हैं ये लोग, ये लेकिन भोपाल में बनाएंगे, और वो क्या है, इंडिया का पहला मानसून टेस्ट बेड।
ये मानसून टेस्ट बेड है, ये कहां बनेगा? भोपाल में बनेगा। कौन बनाएगा? ये इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, ठीक है। तो बस इतना याद रखिए और कुछ नहीं है। उड़ीसा के बालासोर में ये बना रहे हैं थंडर स्टॉर्म रिसर्च बेड, और भोपाल में ये बनाएंगे आपके इंडिया का पहला मानसून टेस्ट बेड। क्लियर हो गई। जो आईएमडी के डीजी हैं, अब इनका नाम याद रख लो, मृत्युंजय मोहापात्रा, मृत्युंजय मोहापात्रा। और ये जो इन्होंने बनाया ना थंडरस्टॉर्म रिसर्च बेड, ये सब में मिलकर बनाया, जितनी टेक्निकल चीजें हमारे पास, DRDO, ISRO, Indian space research और मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस तो है ही। चलिए भाई आगे देखते हैं दोस्तों। ये है हॉर्टिकल्चर, फूलों की, है ना, मालूम है ना, बागवानी। तो राष्ट्रीय बागवानी मेला ये भी बेंगलुरु में आयोजित हुआ, समझ गए। बेंगलुरु कर्नाटक में ही है, तो कर्नाटक में फूड प्रोसेसिंग, अब जब इतना मेला लगाओगे तो हो सकता है फूल बर्बाद होंगे, तो फूड प्रोसेसिंग भी वहीं पे बना लिया। समझ में आ रही है मेरी बात? अब आप अच्छे समझ जाएंगे। तो कहाँ हुआ है देखिए, अब, अब आपको बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो कर्नाटक में ही लगाया फूड प्रोसेसिंग प्लांट, क्योंकि फूल बर्बाद होंगे। फूल बर्बाद क्यों होंगे? क्योंकि आपने मेला भी तो लगाया है, राष्ट्रीय बागवानी मेला, वो भी बेंगलुरु, वो भी कर्नाटक में। क्लियर होगी बात? तो बस इतना याद रखिएगा और कुछ नहीं करना है, बस इतना। तो हॉर्टिकल्चर का भैया सांस, देखिए एक इंद्रधनुष है, <coughs> ये केंद्र सरकार की स्कीम है, और ये जो सांस है ये मध्य प्रदेश सरकार की स्कीम है। दोनों में अंतर क्या है दोस्तों? इंद्रधनुष जो स्कीम है उसमें टीकाकरण कराया जा रहा है बच्चे का और माता का, ताकि उनकी मृत्यु दर जो है कम हो सके, उनको बचाया जा सके बीमारियों से। सांस कैंपेन क्या है? सांस कैंपेन है बच्चों की शिशु, जो शिशु मृत्यु दर है उसको कम करने के लिए। क्यों मर रहे हैं ये? क्यों बच्चे जो है मर रहे हैं ज्यादा? क्या सांस क्या कर रहा होगा? सांस बना है न्यूमोनिया, जो निमोनिया है, जो ठंड से जो बच्चे खत्म हो जाते हैं उनसे जुड़ा हुआ मामला है, समझ गए? तो सांस उसके लिए है दोस्तों। तो बस इतना याद रखिए और कुछ भी याद रखने की जरूरत नहीं है। मृत्यु दर कम करनी है बच्चों की, तो सांस कैंपेन किसने शुरू की है और किस बीमारी से लड़ने के लिए शुरू की है? निमोनिया से लड़ने के लिए शुरू की है और शिशु मृत्यु दर को कम करने के लिए शुरू की हुई है। चलिए भैया अगला देख लेते हैं। मध्य प्रदेश में ही होशंगाबाद जिले का नाम नर्मदापुरम कर दिया गया है। देख रहे हैं आप, देखिए होशंगाबाद जो है ये मालवा क्षेत्र में आता है। मालवा क्षेत्र बहुत बड़ा होता है, उसमें आता होशंगाबाद। तो मालवा का पहला शासक था होशंग शाह, जो कि बहुत आक्रामक राजा था, उसी के नाम पे होशंगाबाद नाम रखा गया था इस जिले का, ठीक है। तो अब इसका नाम जो है, और क्योंकि वो आक्रामक था तो उसका नाम अब बदला जा रहा है, अब होशंगाबाद का नाम नर्मदापुरम रखा जा रहा है। क्यों? नर्मदा जो है मध्य प्रदेश की जीवन रेखा कही जाती है। और ये दिख रहा है आपको, ये है, ये लाल कलर से छुपा हुआ पूरा का पूरा, ये है आपका होशंगाबाद। अब दिख रहा है नर्मदा कैसे निकल रही है इसके आसपास से, तो सारे बड़े बड़े घाट यहीं पे होते हैं। होशंगाबाद घाट के लिए ही प्रसिद्ध है। नर्मदा बहुत सारे घाट बनाती है, जैसे कि एक सेठानी घाट है, दिख रहा है आपको, सेठानी घाट है। सतपुड़ा के टाइगर रिजर्व यहीं पर मिलेंगे आपको, समझ में आ रही मेरी बात? तो इसलिए क्योंकि जीवन रेखा यहाँ से इतनी ज्यादा निकलती है, इसलिए इसका नाम ही अब नर्मदापुरम रखा जा रहा है, समझ गए? तो होशंगाबाद का नाम अब नर्मदापुरम रख दिया गया है। ये रहा भोपाल, भोपाल से ऐसे सीधे नीचे की तरफ ये रहा, है ना, एक घंटे का रास्ता, फिर इटारसी, सिवनी, मालवा सब आ जाएगा। क्लियर है दोस्तों? सुंदर सुंदर घाटों के लिए प्रसिद्ध। चलो अगला देख लो भाई, भोपाल, ये क्या कहते हैं, मध्य प्रदेश में ही सैंतालीसवां खजुराहो डांस फेस्टिवल हुआ।
ये जो खजुराहो, खजुराहो कहाँ आता है? छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में आता है, ठीक है। और ये यूनेस्को की विश्व धरोहर लिस्ट में शामिल भी है, इसको भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। और खजुराहो में जो छतरपुर में आता है, खजुराहो में कितने मंदिर बचे हुए हैं याद रखिए, सिर्फ 20 मंदिर शेष बचे हुए हैं। ये सब आंकड़े याद रखिए। खजुराहो में 20 मंदिर शेष बचे हुए हैं। चंदेल राजाओं का ये बनाया हुआ मंदिर था जिसमें सिर्फ 20 और बचे हुए हैं। विश्व धरोहर लिस्ट में ये आता है। और यहाँ पर डांस फेस्टिवल हो रहा था सैंतालीसवां, कौन करवाता है? तो भोपाल में एक एकेडमी है जिसका नाम है Ustad Alauddin Khan music and art academy, ये करवाती है। 1975 से ये करवा रही है ये काम, समझ गए, इसलिए सैंतालीसवां हो गया है। आप समझ पा रहे हैं मेरी बात, ठीक है। ये उस्ताद अलाउद्दीन खान जिनके नाम पे एकेडमी है, जो ये डांस फेस्टिवल करवाते हैं खजुराहो में, ये कौन है उस्ताद, उस्ताद अलाउद्दीन खान साहब? कई बार क्वेश्चन इनके ऊपर आ चुका है। ये क्या बजाते हैं? ये सरोद वादक है, है ना, प्रसिद्ध सरोद वादक हैं, उन्हीं के नाम पे एकेडमी है जो कि ये करवाती है। बस दोस्तों और कुछ नहीं है। और ये पहली बार हुआ है कि ये टेम्पल के प्रीमिसेस यानी कि प्रांगण में हुआ है ये डांस फेस्टिवल, ठीक है। और कुछ याद रखने की जरूरत नहीं है। ये दिख रहा है आपको छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में आता है, मैंने बता दिया, चंदेल राजाओं का बनाया हुआ, 20 मंदिर शेष है, सैंतालीसवां हो रहा है, ये एकेडमी करवाती है उस्ताद अलाउद्दीन खान वाली। भैया मांडू, ठीक है, मांडू कहाँ आता है दोस्तों? धार जिले में आता है। तो मांडू महोत्सव भी हुआ है, ठीक है, वो छतरपुर में आ रहा था खजुराहो, मांडू जो आता है ये धार जिले में आता है, ठीक है। तो ये मांडू फेस्टिवल भी हो गया है, इसकी शुरुआत हुई थी दोस्तों, ठीक है। और कुछ नहीं है इसमें। देखिए मेन चीज क्या है, मांडू में डायनासोर पार्क है, वो याद रखना है। और ये भारत का पहला आधुनिक जीवाश्म पार्क है, यानी कि first modern fossil park in India, जिसमें कुल 24 अंडे हैं। याद रखिए मांडू में ही डायनासोर पार्क है और इंडिया का पहला मॉडर्न फॉसिल पार्क यहां पर मिलता है आपको। क्लियर होगी बात? और भी इसमें कुछ भी जानने की जरूरत नहीं है, बाकी सब ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। मांडू महोत्सव हो गया, बढ़िया हो गया, ठीक। संगीत इतिहास जो हुआ होगा हुआ होगा, कहां होगा यही पूछेंगे भाई। मध्य प्रदेश में ही एक जल अभिषेकम भी हुआ है। जल अभिषेकम क्या है दोस्तों? इसमें कुछ नहीं है। मध्य प्रदेश सरकार जो है जल संरचनाएं बनाएगी, है ना, 2000 करोड़ रुपए की जल संरचनाएं मतलब होता है कि डैम ये सब बनाना, तो इन सब में बंदे लगेंगे तो उनको नौकरी मिलेगी। और सिर्फ इतना ही नहीं होगा, खेतों को पानी भी जाएगा, इसलिए स्कीम क्या हो जाएगी, हर खेत को पानी और हर हाथ को काम, समझ गया। तो 2000 करोड़ रुपए की जल संरचनाएं बनानी है, जल से जुड़े हुए इंफ्रास्ट्रक्चर आपको बनाने। देखिए दोस्तों अगला देखो, विश्व बैंक। अब छत्तीसगढ़ की बात कर लेते हैं। छत्तीसगढ़ के साथ 100 मिलियन डॉलर का चिराग परियोजना हुआ है। चिराग क्या है दोस्तों? चिराग का मतलब है Chhattisgarh inclusive rural and accelerated agriculture growth. Clear हो रही बात? तो ये छत्तीसगढ़ की है और विश्व बैंक ने ये किया है। तो चिराग परियोजना कहाँ की है? ये आपके छत्तीसगढ़ की। सांस कहाँ की है? मध्य प्रदेश की है, समझ गए। जल अभिषेक, जल अभिषेकम कहाँ हुआ है अभियान शुरू? मध्य प्रदेश में शुरू हुआ है, ठीक है। मांडू मध्य प्रदेश, खजुराहो मध्य प्रदेश, क्लियर। और चिराग आपको याद रखना है छत्तीसगढ़, जो फरवरी से निकला, ठीक है दोस्तों। तो इसमें होना क्या है, इस चिराग में कुछ नहीं होना, जो दूर दराज के जो लोग रहते हैं, जो आदिवासी क्षेत्र हैं, उनके लोग कुछ उगा पाए पौष्टिक आहार, उसको प्रेरित करने के लिए चीज चिराग जो है वो चल रही है, उगाएं और बेचते चले आए। भैया सीआरपीएफ याद रख लें, सीआरपीएफ ने अपनी कोबरा यूनिट में पहली बार पूरी जो महिलाएं कमांडो भर्ती की, चौंतीस महिलाएं कमांडो भर्ती की हैं, ठीक है। कहां सीआरपीएफ ने किया है? कोबरा यूनिट में चौंतीस विमेन कमांडो को शामिल किया है। बस इतना याद रखिए, और कुछ भी इसमें याद रखने की जरूरत नहीं है। भाई ये याद रखो, तेलंगाना की मनसा, अब देखो तीन नाम है मां मां से ही है, मनसा, मान्या और एक और कौन है, मनिका। ये तीनों ही है मां मां से। मनसा, मनसा बीच वाली दिख रही होंगी, ये आपको दिख रही होंगी, कौन है ये? ये है मान्या, मान्या ये रही, और ये मनिका है, ठीक है। कौन कौन है देखो, तो ये हुआ क्या था, ये फेमिना मिस इंडिया वर्ल्ड है दो हज़ार बीस का खिताब। तो फेमिना मिस इंडिया वर्ल्ड बनी है मानसा वाराणसी, तेईस साल की है ये सिर्फ। रनर अप है ना, कि जो रनर अप है, रनर अप ये रहा मिस इंडिया दो हज़ार बीस रनर अप, ये बनी है मान्या सिंह, ये यूपी से है, आपको दिख रहा होगा, ये साइड में खड़ी हुई है। और, और ये तेलंगाना से है ना, जो मानसा वाराणसी है ये तेलंगाना से है, और ये मान्या ये यूपी से है, और आपके हरियाणा से है मनिका शिवकंद, ठीक है। इनको क्या मिला? इनको मिला मिस ग्रैंड इंडिया घोषित किया गया दो। अरे एक ऐसी नाम याद आएगा आपको, मानुषी चिल्लर दो हज़ार सत्रह की जो कि मिस वर्ल्ड बनी थी, समझ में आ रही है मेरी बात, है ना, वो क्लियर, बहुत बढ़िया, शाबाश। चलो भाई, और दो हज़ार में बनी थी अपनी कौन, प्रियंका चोपड़ा, ठीक है, मिस वर्ल्ड। चलिए दोस्तों, अब देखिए बेस्ट मार्चिंग कंटीजेंट जब हुआ था रिपब्लिक डे दो हज़ार इक्कीस का छब्बीस जनवरी को, तो रिपब्लिक डे हुआ था, उसमें बेस्ट मार्चिंग किसने सबसे अच्छा मार्च किया हुआ था वो वाले अवार्ड मिलते हैं। तो दो तरह के अवार्ड आपको याद रखने हैं। एक मिलता है आर्म्ड फोर्सेस, जो आर्म्ड फोर्सेस होती हैं, जैसे कि हमारी है ना नेवी, आर्मी, इन सब के जाते हैं, इनके बहुत सारे रेजिमेंट होते हैं। और एक और अवार्ड मिलता है मार्चिंग का दूसरा, जिस दो कैटेगरी मिलता है, एक आर्म्ड फोर्स की कैटेगरी मिलता है और एक मिलता है सेंट्रल आर्म्ड फोर्स की कैटेगरी में। तो जब आर्म्ड फोर्स की कैटेगरी में जिसको मिला है वो मिला है जाट रेजिमेंट, है ना, हरियाणा का जाट रेजिमेंट सेंटर, इसको मिला है कि बेस्ट मार्चिंग है ये, ये आर्म्ड फोर्सेस कैटेगरी में। और जो सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स है, है ना, इसकी कैटेगरी में जिसको मिला है वो दिल्ली पुलिस है। और दिल्ली पुलिस के कमिश्नर ने इस अवार्ड को लिया, जिनका नाम है रॉबिन हिबू, रॉबिन हिबू, क्लियर है। तो आर्म्ड फोर्सेस कैटेगरी में जाट रेजिमेंट और सीएपीएफ कैटेगरी में यानी central armed police force, police force में आपको दिल्ली पुलिस को मिला है, ठीक है। तो ये रिपब्लिक डे का अवार्ड मिला हुआ है। चलो दोस्तों फटाफट से आगे देखते हैं भाई। अगला है आईईए, ये क्या है दोस्तों, अंतरराष्ट्रीय ऊर्जा ऊर्जा एजेंसी, यानी कि इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी। क्लियर हुई बात, है ना। इसने अपनी आउटलुक 2021 रिपोर्ट जारी की है और आप यकीन नहीं मानोगे, इनका यह कहना है कि जब से भारत की आय बढ़ी है, उनका स्टैंडर्ड जब से बढ़ा है, जीवन स्तर जब, जब आय बढ़ती है तो जीवन स्टैंडर्ड बढ़ता है। जब आपके पास आय ज्यादा होती है तो आप सोचते हो मैं चलो अब ये भी लगा लूं, ये भी लगा लूं, ये लाइट फलाना ढमकाना, तो एनर्जी बढ़ेगी, आप फ्रिज दुनियादारी सब करोगे, तो ज्यादा एनर्जी कंजम्पशन बढ़ गया है। और भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा ऊर्जा खपत वाला देश बन गया है, क्योंकि हमारी आय बढ़ गई है, ऐसा इनका मानना है। ऐसी ये आउटलुक 2021 रिपोर्ट कहती है जो कि आईईए ने छापी है, ठीक है। अब इनके हिसाब से आप देखोगे, ध्यान से देखो कि दो हज़ार सन दो हज़ार के बाद से हमारी जो मांग है वो दुगनी हुई है और अस्सी परसेंट ये जो मांग हमारी आती है, अस्सी परसेंट अभी भी हम कोयले पर ही निर्भर हैं, तेल पर निर्भर हैं, ठोस बायोमास से पूरी की जा रही है। समझ में आ रही है मेरी बात? चलिए बहुत बढ़िया। अब देखिए भाई अगला है, फिर से कर्नाटक पहुंच रहे हैं, है ना दोस्तों। देखिएगा विजयनगर, विजयनगर को आधिकारिक रूप से कर्नाटक का इकतीसवां जिला। देखो दो चीजें आप याद रख लो, एक तमिलनाडु और एक कर्नाटक। ठीक, कर्नाटक में आपने बहुत सारी चीजें देखी ली है, फूड प्रोसेसिंग प्लांट और ये सब कुछ। कर्नाटक ने अपना इकतीसवां जिला दे दिया जिसका नाम है विजयनगर। विजयनगर आपको मालूम है ना, जिसे हरिहर और बुक्का ने बनाया था विजयनगर साम्राज्य को, और इसी के राजा आपने सुने होंगे कृष्णदेव राया, तेनाली रमन, है ना, वो इसी साम्राज्य के राजा थे। तो अभी तक ये जिला नहीं था, अब इसे जिला ही घोषित कर दिया है। और आपने सुना होगा एक हम।